Hello students, welcome back this channel Mathema Academy. Students, आज हम लोग matrices का One Shot Lecture देखने वाले हैं। तो आज से हम लोग जो ये सीरीज चालू कर रहे हैं वन शॉट का, पूरा टोटल हम लोग इस तरह से वन शॉट देखेंगे। पहले मैथ्स वन का matrices से चालू करेंगे, उसके बाद आपके मैथ्स टू पे जाएंगे, फिर मैथ्स वन पे आएंगे, फिर मैथ्स टू पे जाएंगे। इस तरह से अल्टरनेट एक एक चैप्टर्स हम लोग वन शॉट देखेंगे। तो आज हम लोग जो matrices स्टार्ट करने वाले हैं, इसके अंदर बहुत सारे पैरामीटर्स है जो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो पैरामीटर्स क्या क्या है वो हम लोग लॉजिक से देखेंगे और matrices के कुछ रूल्स है वो रूल्स के बारे में भी देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले matrices है क्या, एक डेफिनेशन की अगर मैं बात करूँ तो what is matrices. अगर matrices की बात करूँ तो ये मेरा एक प्लूरल फॉर्म है। एक क्या है, प्लूरल फॉर्म है, प्लूरल फॉर्म बोल सकता हूँ इसको मैं। अगर इसी को कभी कभार हम लोग मैट्रिक्स के नाम से भी जानते हैं, तो मैट्रिक्स हमारा क्या है, ये सिंगुलर फॉर्म है। ठीक है, ये क्या है, सिंगुलर फॉर्म। अब ध्यान दीजिए कि मैट्रिक्स हो या matrices हो, दोनों का मतलब होता है सेम। तो अब अपने को करना क्या है, यहाँ पे दो चीज़ें अपने को ध्यान में रखना है कि जब भी matrices की बात होगी तो एक हमारा बात होने वाला रो और दूसरी की बात होती है कॉलम। ये दो चीज़ें हमेशा इसके अंदर आपका आने वाला है। ठीक है, तो रो की जब बात होगी तो रो को हमेशा शो किया जाता है आर से, कॉलम को हमेशा शो किया जाता है कैपिटल सी से। ठीक है, अब जैसे जैसा रो रहेगा, जैसे आर वन भी हो सकता है that is called row one, या फिर अगर आगे बढ़ेंगे तो are to हो सकता है that is called row two, और आगे बढ़ेंगे तो आर थ्री हो सकता है रो थ्री। तो ऐसे आपका row one, row two, row three आएगा। सेम चीज़ें column one, column two and column three, ये तीन कॉलम हो सकते हैं। ठीक है, मे भी आगे बढ़ते भी जा सकते हैं, लेकिन अभी फिलहाल आपके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक का ये क्लास ट्वेल्थ का है। ये लिखना मैं भूल गया था, लेकिन ये क्लास कौन सा है, ये क्लास ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का है फिलहाल। और ये जो क्लास ट्वेल्थ का, ये CBSE as well as Maharashtra board दोनों का होने वाला है। तो थोड़ा ध्यान से देखिए, दोनों में कवर हो जाएगा ये। अब करना क्या है अपने को कि matrices की जब बात होती है तो सबसे पहले हम बेसिक चीजें देख लेते हैं कि matrices के टाइप्स क्या होते हैं। तो matrices के अगर मैं पहले टाइप्स की बात करूं, that is called first is row matrix. अगर मैं टाइप्स की बात करूं यहाँ पे, तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे types of matrix. Types of matrix की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो कौन सा पहला हमारा यहाँ पे है, रो मैट्रिक्स। रो मैट्रिक्स क्या है, ऐसा मैट्रिक्स जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ रो की बात होने वाली है। रो की बात, फॉर एग्जांपल मैं वन लिखा तो रो, अब रो की बात हो रही है तो यहाँ पे ध्यान दो, ए आई जे, ए आई जे अगर लिखा है तो आई का मतलब हमेशा होता है रो शो करता है ये, और जे का मतलब हमेशा क्या शो करता है, कॉलम शो करता है। ये ध्यान दीजिए थोड़ा सा। ठीक है, अभी नेक्स्ट की बात करूंगा तो ये मेरा क्या है, रो मैट्रिक्स। इसके अंदर एक ही रो है तो मैं कॉलम भी बोल सकता हूँ, तो इसको मैं यहाँ पे शो कर सकता हूँ आई, मतलब यहाँ पे आई का हिसाब से अगर मैं शो करूँ that is called row matrix. Second one की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे कॉलम मैट्रिक्स, बेसिक है ये, बेसिक जानना क्यों जरूरी है, क्योंकि अभी आगे हमारे वन शॉट के लेक्चर में काम आएगा। ठीक है, कॉलम मैट्रिक्स। कॉलम मैट्रिक्स में क्या है, ए इक्वल टू, यहाँ पे भी मैं वन ही लिखूंगा, लेकिन यहाँ पे मैं जो शो करूंगा वो जे से शो कर देता हूँ, because it is show J क्या शो करता है, कॉलम मैट्रिक्स को शो करता है। अभी थर्ड की बात करूँ यहाँ पे स्क्वायर मैट्रिक्स। अब यहाँ से इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स चालू होने वाला है। ये कौन सा मैट्रिक्स है मेरा, स्क्वायर मैट्रिक्स। स्क्वायर मैट्रिक्स ऐसा मैट्रिक्स जिसके अंदर number of row that is called M equal to N. अब बोलेंगे सर ये एम क्या है, एन क्या है, तो एम मेरा है, ये भी मेरा नंबर ऑफ रो ही शो करता है, नंबर ऑफ रो, और ये क्या शो करता है, नंबर ऑफ कॉलम। ये ध्यान में रखो आप लोग कि नंबर ऑफ रो और नंबर ऑफ कॉलम शो करता है यहाँ पे। तो अगर स्क्वायर मैट्रिक्स की बात की जाए तो स्क्वायर मैट्रिक्स क्या हो सकता है, वन टू थ्री फोर। अब इसमें ध्यान दीजिएगा तो ये क्या रहता है मेरा, ये हॉरिजॉन्टल जो पार्ट रहता है इसको हम लोग बोलते हैं रो, और ये जो वर्टिकल रहता है इसको हम लोग बोलते हैं कॉलम। ठीक है, तो इसके अंदर रो कितना, अगर देखें ध्यान से देखेंगे अगर, तो कितना रो है, वन टू, कॉलम कितना है, वन टू, तो यहाँ पे कितना हो गया, टू इंटू टू, मतलब क्या हो गया, एम इक्वल टू एन। तो इस तरह का मैट्रिक्स जो भी होगा that matrix is called as a square matrix. अभी फोर्थ वन की अगर मैं बात करूं यहाँ पे स्क्वायर मैट्रिक्स ये टू बाई टू का है, टू बाई टू मतलब दो रो दो कॉलम का मैट्रिक्स है। सेम चीज अगर मैं थ्री बाई थ्री का करना चाहूँ यहाँ पे तो कैसा कर सकता हूँ, one two three four five six seven eight nine, ये कितना है, वन टू, देखो वन टू थ्री, तीन रो हो गया, कॉलम कितना है, वन टू थ्री, तो ये फिर कितना बोल सकता हूँ मैं, थ्री बाई थ्री का ये मैट्रिक्स है, जिसको मैं क्या बोल सकता हूँ कि m इक्वल टू एन, ये भी मेरा थ्री बाई थ्री का मैट्रिक्स हो गया। अगर मैं फोर्थ वन की बात करूँ यहाँ पे तो फोर्थ वन क्या हो सकता है मेरा, यहाँ पे स्क्वायर मैट्रिक्स हो गया। फोर्थ वन की बात करूँ यहाँ पे यूनिट मैट्रिक्स, क्या है मेरा, यूनिट मैट्रिक्स। थोड़ा सा हो सकता है मे बी लेक्चर बड़ा हो सकता है, लेकिन इंपॉर्टेंट है ये सिक्स मार्क्स जो आपके ऑप्शन में है, एक भी मार्क्स आपका छूटेगा नहीं, बहुत ईजी से कवर होने वाला है। जो मेन मेन टॉपिक है वो हम लोग देखेंगे, लेकिन अभी पहले बेसिक जानना जरूरी है। ठीक है, unit matrix, what is unit matrix? Unit matrix के बारे में पहले हम लोग देखेंगे कि यूनिट मैट्रिक्स ऐसा मैट्रिक्स, ऐसा मैट्रिक्स जिसके डायगोनल एलिमेंट्स क्या हो, वन हो और बाकी नॉन डायगोनल एलिमेंट्स जीरो। पहले तो ये कंडीशन क्या है कि unit matrix is also called as a square matrix. पहले तो ये स्क्वायर मैट्रिक्स होना चाहिए और डायगोनल, डायगोनल किसको बोलेंगे, in the terms of this matrix, इसका यहाँ पे जो भी टर्म रहेगा ये मेरा डायगोनल होने वाला है। ये क्या होगा मेरा, डायगोनल होगा। अब बोलेंगे सर ये भी तो डायगोनल हो सकता है, नहीं, मैट्रिक्स के टर्म में हमेशा डायगोनल को यही वाले पार्ट को कंसीडर किया जाता है। तो मैट्रिक्स के अंदर जो यूनिट मैट्रिक्स के अंदर है diagonal is always equal to one and other elements को क्या बोलेंगे हम लोग, नॉन डायगोनल एलिमेंट्स। तो non diagonal elements always is zero for unit matrix. अब यूनिट मैट्रिक्स के अंदर है जो इट इज डिनोटेड बाय, किससे डिनोट किया जाएगा, it is denoted by इसको डिनोट करेंगे हमेशा आई से, ठीक है। इसको हमेशा किससे डिनोट किया जाएगा, आई से। That is called unit matrix को हम लोग बोलते हैं आइडेंटिटी मैट्रिक्स के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान रखो, छोटी छोटी टर्मिनोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्या है, किसके नाम से जानते हैं, आइडेंटिटी मैट्रिक्स के नाम से भी जानते हैं। अभी फिफ्थ वन की मैं बात करूं यहाँ पे, तो फिफ्थ वन का मैं यहाँ पे नाम दूंगा डायगोनल मैट्रिक्स। क्या हो सकता है, डायगोनल मैट्रिक्स। अब नाम से ही समझ में आ रहा है कुछ ऐसा मैट्रिक्स है जिसके अंदर डायगोनल का कुछ लेन देन होगा। तो ये भी matrix is firstly is also called as square matrix. तो अब यहाँ से जितने भी मैट्रिक्स आएंगे पहले वो स्क्वायर मैट्रिक्स ही होगा, उसके बाद उसके खुद का टर्मिनोलॉजी से शो करने वाले। तो डायगोनल मैट्रिक्स की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे one two three four five six seven eight nine, अगर डायगोनल मैट्रिक्स की बात करूँ, ठीक है। अब डायगोनल मैट्रिक्स में क्या होगा, ये जो एलिमेंट्स है ये कुछ ना कुछ नंबर रहेगा, ये जो एलिमेंट्स है कुछ ना कुछ नंबर रहेगा, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी। और ये जो एलिमेंट्स है ये सब जीरो रहेंगे। पहले मैं जानबूझ के लिखा हूं ताकि मेरे को समझ में आए और आपको भी समझ में आना चाहिए। जीरो जीरो जीरो, मतलब ये जो एलिमेंट्स रहेंगे, अभी ये, अगर ये एलिमेंट डायगोनल एलिमेंट्स वन हो जाता है तो that matrix क्या बोल सकता हूं मैं, यूनिट मैट्रिक्स। लेकिन अगर यही डायगोनल एलिमेंट्स डिफरेंट हो जाता है तो that matrix is called as a diagonal matrix. लेकिन इस कंडीशन में भी, इस कंडीशन में भी non diagonal elements is always is equal to zero होना ही चाहिए। अब ये जरूरी नहीं है कि थ्री बाई थ्री में भी हो, टू बाई टू में भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल कैसा, वन वन जीरो जीरो, ये वन वन जीरो जीरो, देखो ये अगर देखेंगे तो क्या हो गया मेरा डायगोनल मैट्रिक्स, और ये देखूंगा तो क्या हो गया नॉन डायगोनल। तो इसके हिसाब से देखेंगे तो कौन सा मैट्रिक्स बन गया, यूनिट मैट्रिक्स। ये कौन सा है, टू बाई टू है। ये कौन सा है, थ्री बाई थ्री, ये हो गया थ्री बाई थ्री, ये कौन सा है, टू बाई टू। सेम चीजें इसमें भी है, इसमें भी अगर मैं टू बाई टू बनाऊं तो क्या हो सकता है, वन टू, यहाँ पे जीरो जीरो, ये कौन सा हो गया, ये भी डायगोनल एलिमेंट्स हो गया, ये भी डायगोनल मैट्रिक्स हो गया। ये कौन सा हो गया, थ्री बाई थ्री, ये कौन सा है, टू बाई टू। ठीक है, तो बहुत ईजी है, थोड़ा आपको समझना पड़ेगा कॉन्सेप्ट। अगर मैं सिक्स वन की यहाँ पे बात करूँ, यहाँ पे सिक्स अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है फिलहाल आपके एडजॉइंट मैट्रिक्स से रिलेटेड। जब भी हम लोग रिडक्शन फॉर्मूले के कुछ कॉन्सेप्ट को यूज करेंगे अभी, तो ये समझ में आएगा कि अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स का क्या रोल है। अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स ऐसा मैट्रिक्स पहला जो है स्क्वायर मैट्रिक्स ही होना चाहिए। दूसरा अगर मैं टर्म में बात करूं तो दूसरे टर्म की अगर मैं बात करूं यहाँ पे, तो अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स के अंदर क्या रहेगा मेरा, कि अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स के अंदर यहाँ पे देखो, इसका मैं यहाँ पे बताता हूँ आपको अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स क्या होने वाला है यहाँ पे, कि ऐसा मैट्रिक्स जो पहला क्या होना चाहिए, स्क्वायर मैट्रिक्स ही होना चाहिए। अब स्क्वायर मैट्रिक्स की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो क्या होगा, one two three four five six seven eight nine, upper triangular. अब ट्रायंगुलर से मतलब क्या समझ में आ रहा है, ट्रायंगल होना चाहिए, तो अपर है तो नाम से इसका उल्टा है अपर ट्रायंगुलर। ये जो डायगोनल है, डायगोनल एलिमेंट्स के नीचे जितना भी एलिमेंट्स आएगा वो हमेशा जीरो ही होना चाहिए।
इस तरह का अगर कोई मैट्रिक्स आता है तो इस मैट्रिक्स को हम लोग बोलेंगे अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। ये भी जीरो होना चाहिए, ये भी जीरो होना चाहिए, ये भी जीरो होना चाहिए। तो ये तीनों अगर जीरो हो गया डायगोनल के नीचे, डायगोनल, अब बोलेंगे सर अपर ट्रायंगुलर है, हाँ अपर ट्रायंगुलर तो है, लेकिन नाम के हिसाब से इसके अपोजिट में है। जो भी मेरा डायगोनल रहेगा उसके नीचे का एलिमेंट अगर जीरो दिखता है तो that matrix is called as upper triangular matrix. ठीक है, अभी यहाँ पे लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स रहेगा तो क्या रहेगा, सेम चीज है, नाम देखो, नाम के हिसाब से देखो यहाँ पे सेवन नंबर का lower triangular matrix, lower triangular matrix, lower triangular matrix क्या हो सकता है यहाँ पे, लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स क्या होता है, सेम मैट्रिक्स की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो मैट्रिक्स यहाँ पे क्या हो सकता है, one two three four five six seven eight nine. अब सेम चीज है, जैसे अपर ट्रायंगुलर में क्या था, डायगोनल के नीचे वाले एलिमेंट जीरो हो रहे थे, तो लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में क्या होगा, डायगोनल के ऊपर वाले एलिमेंट जीरो होंगे, क्योंकि देखो ये क्या बना रहा है, डायगोनल बना रहा है, तो ये जो हमारा रहेगा ये भी ऑटोमेटिक ट्रायंगल बन रहा है ना, तो इस ट्रायंगल की वजह से ये जो एलिमेंट्स रहेगा ये भी मेरा क्या होने वाला है, जीरो होने वाला है। और ऐसी कंडीशन में इस तरह का मैट्रिक्स अगर आपको दिखता है, that matrix is called as a lower triangular matrix. ठीक है, अभी आठवें नंबर की बात करूँ यहाँ पे तो सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या है यहाँ पे, सिमेट्रिक मैट्रिक्स। अब ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स है क्या, ये भी इंपॉर्टेंट है। सिमेट्रिक मैट्रिक्स है क्या, फॉर एग्जांपल कोई एक मैट्रिक्स है, कैसा हो सकता है, वन टू थ्री ऐसा नाम देता हूं मैं, यहाँ पे कितना देता हूँ थ्री, यहाँ पे भी थ्री, यहाँ पे फोर, यहाँ पे फोर, यहाँ पे फाइव, यहाँ पे भी फाइव। ध्यान दो थोड़ा ये बताने के, क्योंकि ये मान लेता हूँ ए है, ऐसा मैट्रिक्स जो एट ए मैट्रिक्स हो और उसका मैं अगर ट्रांसपोज करता हूँ, ट्रांसपोज क्या हो सकता है, या तो एटी से लिखेंगे और करके लिखता हूँ मैं, या फिर ए डैश से लिखा जाता है। ट्रांसपोज हो देख दो केसेस में लिख सकते हैं, या फिर ए ट्रांसपोज या फिर ए डैश। तो that matrix is called as a transpose matrix, इसको हम लोग बोलते हैं। और अगर जो गिवन मैट्रिक्स है वो ट्रांसपोज करने के बाद अगर सेम आ जाती है वैल्यू, तो that matrix, अगर वैल्यू यहाँ पे सेम आ जाती है तो इस तरह के मैट्रिक्स को हम लोग सिमेट्रिक मैट्रिक्स बोलेंगे। कैसे, देखो यहाँ पे ये मैट्रिक्स को अगर मैं ट्रांसपोज करूं, फॉर एग्जांपल ये जो मैट्रिक्स है अगर इसको मैं क्या करता हूँ ट्रांसपोज, तो ट्रांसपोज की कंडीशन क्या है, थोड़ा ध्यान देखो कि ट्रांसपोज की कंडीशन क्या रहती है कि ये जो मेरा एलिमेंट्स है डायगोनल एलिमेंट्स, ये अपनी जगह पे रहेंगे। कहाँ पे रहेंगे, वन टू थ्री, नो चेंजेस। ध्यान दो क्या बोल रहा हूँ, नो चेंजेस। अब उसके अलावा ये एलिमेंट जो है इसको शफल करेगा, मतलब कैसा, अगर फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोई ऐसा एलिमेंट्स है तो ये पोजीशन को अपनी जगह पे चेंज करेगा और ये यहाँ आएगा, मतलब क्या, ये फिक्स है, ये एलिमेंट्स क्या रहेगा, फिक्स रहेगा, और ये जो एलिमेंट्स है ये ऊपर जाएगा, ऊपर वाला एलिमेंट्स नीचे आएगा। ध्यान दो यहाँ पे इसी मैट्रिक्स को हम लोग ट्रांसपोज बोलते हैं। तो यहाँ पे देखो फोर वाला किसकी जगह पे जाएगा, फोर, और ये देखो थ्री वाला किसकी जगह पे आएगा, थ्री, तो थ्री वाला भी ऊपर जब जाएगा तो थ्री होगा, क्योंकि देखो अगर ऐसा है तो ऊपर जाएगा जब तो थ्री वाला थ्री की जगह पे जाएगा, फोर वाला फोर की जगह पे। अब ये वाला एलिमेंट्स अगर यहाँ पे फिक्स करता हूँ मैं, कैसा, इसको अगर फिक्स करता हूँ, ये ऊपर अगर जाएगा तो क्या होगा, यहाँ पे फाइव वाला फाइव की जगह पे जाएगा और फाइव वाला ये भी फाइव की जगह पे। तो देखो ये दो मैं चेंज किया तो दोनों का मैट्रिक्स सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो इस तरह का मैट्रिक्स अगर आपको कहीं दिखता है तो that matrix is called as symmetric matrix. समझ में आया? अभी नाइन्थ मैट्रिक्स की यहाँ पे बात करूं मैं, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, क्या यहाँ पे स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दो, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स। अब स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या है? ऐसा मैट्रिक्स जो A equal to minus A transpose आ जाए। मतलब अब क्या, अब इसमें क्या था कि भाई सेम आना चाहिए और इसमें क्या था कि माइनस के साथ सेम आना चाहिए। तो ऐसा मैट्रिक्स जब भी दिखेगा आपको तो that matrix is called as a skew symmetric matrix, ठीक है। इसका भी एग्जांपल बताऊंगा आगे। अभी टेंथ टाइप का हमारा जो मैट्रिक्स है उस मैट्रिक्स को मैं बोलता हूँ ट्रांसपोज मैट्रिक्स, जो अभी आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, फिर भी ट्रांसपोज मैट्रिक्स। ट्रांसपोज मैट्रिक्स क्या है? ये सब मेरा पहला स्क्वायर मैट्रिक्स ही होना चाहिए, ठीक है। और ट्रांसपोज क्या है? स्क्वायर भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता है। ट्रांसपोज मैट्रिक्स क्या है मेरा? For example A equal to यहाँ पे कितना है वन टू थ्री फोर, ध्यान दो अभी ये टू बाई टू का है, तो इसका अगर मैं ट्रांसपोज करूँ तो ट्रांसपोज क्या हो सकता है? ए ट्रांसपोज, ट्रांसपोज को मैं टी से भी लिखता हूँ, डैश से भी लिखता हूँ, तो इक्वल टू क्या आ जाएगा मेरा वन और टू। मैंने क्या बोला, डायगोनल अपनी जगह पे रहना चाहिए, राइट। डायगोनल है, सिर्फ नॉन डायगोनल एलिमेंट शिफ्टिंग होना चाहिए, तो फोर की जगह थ्री और थ्री की जगह क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, ए का ट्रांसपोज हो गया। तो that matrix is called as a transpose matrix, ठीक है। अब इलेवन की अगर मैं बात करूं यहाँ पे, यहाँ पे अगर फॉर एग्जांपल मैं ट्रांसपोज का थ्री बाई थ्री में देखता हूँ, ट्रांसपोज का मैं थ्री बाई थ्री में अगर देखता हूँ तो A equal to for example minus one, minus two, minus three, four, यहाँ पे माइनस फोर लिखता हूँ, फाइव, सिक्स, माइनस सेवन, एट और नाइन, ऐसा करता हूँ मैं, ठीक है। अब इसका मैं ट्रांसपोज करना मेरे को, तो ए क्या लिखूंगा, ट्रांसपोज, ट्रांसपोज लिखो या फिर डैश लिखो, दोनों का मतलब होता है सेम। अभी क्या लिखूंगा, पहले मैं जो मेरा डायगोनल एलिमेंट्स है, ये जो डायगोनल एलिमेंट्स है ये अपनी जगह पे रखूंगा, तो माइनस वन क्या हो जाएगा फाइव और ये क्या हो गया नाइन, ये सेम अपनी जगह पे रख दिया मैंने। अब नेक्स्ट एलिमेंट में क्या चेंजेस करूंगा देखो, मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इसको इसकी जगह पे चेंज करूंगा, किसको, इसको इसकी जगह पे, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस फोर, यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस टू। ध्यान दो यहाँ पे क्या, ये वाला एलिमेंट्स इस वाले एलिमेंट्स की जगह पे चेंज करूंगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस सेवन, यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस थ्री। अब ये वाला एलिमेंट दो बचा तो इसको अपनी जगह पे शफल करूंगा, इसको इसकी जगह पे इंटरचेंज, इसको इसकी जगह पे, तो क्या हो गया एट, यहाँ पे क्या हो गया six. That matrix is called as a transpose matrix. ये मैट्रिक्स कौन सा हो गया मेरा, ट्रांसपोज मैट्रिक्स हो गया, ठीक है। अब लास्ट वन है, मैट्रिक्स तो बहुत सारे टाइप का, लेकिन जो लास्ट वन बता रहा हूँ ये मैट्रिक्स आपके CBSE as well as Maharashtra board दोनों में इंपॉर्टेंट है। तो मेरा कितने टाइप के मैट्रिक्स हो गए, टेन टाइप का। अब ये इलेवन टाइप का मैट्रिक्स जो है, मैं दो टाइप इसी में आता है, मैं दोनों को एक ही में मर्ज करके बताता हूँ। सिंगुलर मैट्रिक्स, क्या मेरा सिंगुलर मैट्रिक्स, जिसको मैं दूसरे नाम से यहाँ पे भी जानते हैं, और नॉन इन्वर्टिबल मैट्रिक्स। क्या बोलते हैं इसको? Non invertible matrix. अब ये जो है सिंगुलर मैट्रिक्स महाराष्ट्र बोर्ड में है, non invertible matrix CBSE board में, बस इतना ही चेंज है, नॉन इन्वर्टिबल मैट्रिक्स। अब ये है क्या, देखो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ऐसा matrix for example A equal to यहाँ पे एक मैट्रिक्स है वन टू और यहाँ पे कितना हो सकता है माइनस वन और ये हो जाएगा माइनस टू फॉर एग्जाम्पल। अब देखो ऐसा मैट्रिक्स जिसको सॉल्व करने के बाद, जिसका डिटर्मिनेंट सॉल्व करने के बाद जीरो आए, फॉर एग्जाम्पल कैसा हो सकता है, इसका इसके साथ मल्टीप्लाई होगा पहले टू टू वन जा टू, उसके बाद क्या होगा माइनस बाय डिफॉल्ट आता है, फिर इसका इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो minus two into minus one, ठीक है। अभी ध्यान दो, तो determinant of A equal to two minus, ये माइनस माइनस हो गया प्लस, तो कितना बचा two minus two equal to हो गया जीरो। क्या हो गया two minus two equal to zero. तो ऐसा मैट्रिक्स जिसका डिटर्मिनेंट इक्वल टू क्या आता है, जीरो आता है, जिसका डिटर्मिनेंट इक्वल टू क्या आ गया, जीरो आ गया, तो ऐसे मैट्रिक्स को क्या बोलेंगे हम लोग, सिंगुलर मैट्रिक्स। क्या बोलेंगे ऐसे मैट्रिक्स को, सिंगुलर मैट्रिक्स बोलेंगे। अब सिंगुलर मैट्रिक्स का कॉन्सेप्ट क्या है, इसी सिंगुलर मैट्रिक्स को क्या बोल सकते हैं हम लोग, नॉन इन्वर्टिबल मैट्रिक्स। ध्यान दो क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, इस सिंगुलर मैट्रिक्स को और क्या बोल सकते हैं हम लोग, नॉन इन्वर्टिबल मैट्रिक्स। अब ये है क्या, जब भी determinant A equal to zero अगर आता है तो ये A inverse does not exist. अब what is A inverse sir, ये अचानक कॉन्सेप्ट कहां से आया, देखते भाई ये क्या है, A inverse does not exist. अब ए इनवर्स के बारे में हम लोग थोड़ा डिटेल में देखेंगे क्योंकि ए इनवर्स ही मेन कॉन्सेप्ट है इसके अंदर, हमारे इस चैप्टर के अंदर ए इनवर्स ही हमारा मेन टॉपिक है, ठीक है। अभी सेम चीज है, determinant A does not equal to zero, ऐसी आएगा अगर आपने सॉल्व किया, सॉल्व करने के बाद आंसर जीरो नहीं आया, कुछ माइनस में हो सकता है या फिर प्लस में हो सकता है, मतलब क्या हो सकता है does not equal to zero. तो ऐसी कंडीशन अगर आती है तो मैं यहां पे लिखूंगा A inverse is an exist. समझ में आया, A inverse is an exist. लेकिन इस तरह की अगर कंडीशन है तो इस तरह के मैट्रिक्स को हम लोग क्या बोल रहे हैं, सिंगुलर मैट्रिक्स बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं हम लोग, सिंगुलर मैट्रिक्स। ध्यान दो यहाँ पे निचोड़ है पूरा एकदम ध्यान से। और इस तरह की अगर मैट्रिक्स आपको शो करके देता है तो इस तरह की हम लोग मैट्रिक्स को बोलेंगे नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स। ध्यान दो यहाँ पे नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स। और दूसरा नाम यहाँ पे आता है इसका, और करके लिखता हूं मैं, इन्वर्टिबल मैट्रिक्स। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, इन्वर्टिबल मैट्रिक्स। अब यही चीज अगर आपने समझ गए ना तो यहाँ पे समझ लो आपको दो तीन मार्क्स फिक्स हो गया, कंफर्म है आपके एग्जाम में। अब आगे देखते हैं क्या ए इनवर्स क्या है भाई। तो यहाँ पे कुछ चीजें मैं बताऊंगा आपको कि ऐड कैसे करना मैट्रिक्स को, सब्ट्रैक्ट कैसे करना, ये ध्यान देना अपने को। देखो मल्टीप्लीकेशन का भी रूल बताता हूँ कि मल्टीप्लीकेशन, क्योंकि आगे अभी रिडक्शन मेथड और इन्वर्जन मेथड में लगेगा ये चीजें, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर मैं दो मैट्रिक्स का यहाँ पे प्रॉपर्टी की अगर मैं बात करूँ, property of matrix, properties of matrix की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो है क्या, यहाँ पे क्या हो सकता है, देखो A plus B always equal to होता है बी प्लस ए, मतलब ए प्लस बी का जो आंसर आएगा वही आंसर बी प्लस ए का भी आएगा। अब देखो ए और बी, यहाँ पे लिखता हूं मैं, पहला नोट में लिखता हूं यहाँ पे note इफ मैट्रिक्स ए, क्या लिखता हूं मैं, if matrix A have same number of row, क्या है, same number of row and column. क्या बोल रहा हूं कि अगर एक मैट्रिक्स जो है सेम नंबर ऑफ रो और कॉलम रखता है of B matrix, of B matrix, B matrix के जैसा, मतलब बी मैट्रिक्स भी फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे एग्जांपल की अगर मैं बात करूं, एग्जांपल की अगर मैं बात करूं, मैट्रिक्स ए है वन टू थ्री फोर, यह मैट्रिक्स ए है, और बी मैट्रिक्स कितना होना चाहिए, ये भी one four minus four minus three minus seven, तो ये मैट्रिक्स का रो और कॉलम कितना हो गया, टू इंटू टू है, ये मैट्रिक्स का कितना हो गया, ये भी टू इंटू टू है, ठीक है, दिख रही है आपको टू इंटू टू है। तो अब इस तरह के मैट्रिक्स में जहां पे number of row and column, जहां पे number of row and column दोनों मैट्रिक्स का अगर सेम है तो ही ये मैट्रिक्स का एडिशन पॉसिबल है, अदरवाइज एडिशन पॉसिबल नहीं है। पहला ये रूल्स। सेम चीज है दोनों मैट्रिक्स के अंदर अगर नंबर ऑफ रो अगर नंबर ऑफ कॉलम सेम है, मतलब जितना इसका रो उतना ही इसका रो, जितना इसका कॉलम उतना ही इसका कॉलम अगर सेम है तो ही इसका सब्ट्रैक्शन भी पॉसिबल है, मतलब यहाँ पे जो हम लोग माइनस करते हैं तो ही पॉसिबल है। अगर एक भी रो एक भी कॉलम दोनों में से कम ज्यादा होता है, that matrix does not exist for subtraction as well as addition, मतलब वो टाइम पे मैट्रिक्स को हम ऐड भी नहीं कर सकते, सब्ट्रैक्ट भी नहीं कर सकते। ये थोड़ा नोट करने वाली चीज है, थोड़ा ध्यान दो, ठीक है। लेकिन लेकिन यहाँ पे जो कंडीशन चेंज होती है कि भाई अगर दो मैट्रिक्स का यहाँ पे मल्टीप्लाई अगर किया जाए, क्या है कि दो मैट्रिक्स का अगर मल्टीप्लाई किया जाए तो क्या वहां पे भी यही रूल होता है? नहीं, यहाँ पे कुछ अलग रूल्स है। अब रूल्स क्या है यहाँ पे देखो, यहाँ पे रूल्स थोड़ा समझो। यहाँ पे ए इक्वल टू, अगर मैं नाम लेता हूँ यहाँ पे ए इक्वल टू कितना वन टू थ्री, कितना यहाँ पे वन टू थ्री, और बी इक्वल टू क्या है यहाँ पे, B equal to for example one two three four three four five six. एक एग्जाम्पल लिया मैंने, एक जनरल एग्जाम्पल लिया सिर्फ। अब ये होगा क्या देखो जरा, इस मैट्रिक्स के अंदर अगर मैं ध्यान से देखूं तो कितना रो है, एक दो तीन, तीन रो है तो थ्री रो। कॉलम कितना है मेरा, एक ही कॉलम है मेरा, तो कितना कॉलम हो गया थ्री इंटू वन, मतलब ये जो मैट्रिक्स है कितने का है थ्री इंटू वन। ध्यान में रखो हर मैट्रिक्स जो शुरुआत होता है वो पहले रो लिखा जाता है फिर कॉलम लिखा जाता है, इसलिए यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ मैं थ्री इंटू वन। अब इस मैट्रिक्स के अंदर देखो कितने रो है, एक दो, कितना रो हो गया टू, कॉलम कितना मेरा एक दो तीन, कितना कॉलम हो गया थ्री, तो ये क्या हो गया टू बाई थ्री। अब ध्यान दो क्या बोल रहा हूँ, हर मैट्रिक्स का जो पहला मैट्रिक्स है उसका नंबर ऑफ कॉलम, ध्यान से देखो, इसका नंबर ऑफ कॉलम और इसका नंबर ऑफ रो ये दोनों सेम होना चाहिए। किसके लिए, अगर मेरे को दो मैट्रिक्स का इफ मल्टीप्लाइड, यहां पे लिखता हूं मैं if multiplied of A matrix A matrix of B matrix, थोड़ा इंग्लिश वीक है लेकिन थोड़ा सम, समझने का ट्राई करो। If multiplied of A matrix of B matrix, मतलब एक मल्टीप्लाई का अगर मैट्रिक्स ए के मल्टीप्लाई को बी से कर रहे हैं आप, देन इट रिक्वायर्ड, क्या रिक्वायर्ड है अपना, it required matrix of matrix of A of column is same, क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, as like matrix of B of row. यहाँ पे क्या बोल रहा है कि भाई मैट्रिक्स ऑफ ए का जो कॉलम है वो सेम होना चाहिए, मैट्रिक्स ऑफ बी का जो रो है, मैट्रिक्स ऑफ बी का जो रो है उसके इक्वल होना चाहिए। मतलब क्या कि इसका कॉलम इसका रो सेम ही होना चाहिए। अब ये दोनों का मैट्रिक्स में मल्टीप्लाई पॉसिबल है, ए का जो है वो बी से मल्टीप्लाई पॉसिबल है, कभी पॉसिबल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इसका कॉलम और इसका रो सेम नहीं है। तो क्या इसका एडिशन पॉसिबल है? ये तो हो ही नहीं सकता। क्यों? बिकॉज हम लोग ने देखो प्रीवियस में क्या देखा अभी कि भाई दोनों का रो और कॉलम दोनों मैट्रिक्स का सेम होना चाहिए, जबकि ये है ही नहीं। ये क्या है भाई, इसका तो तीन रो है एक कॉलम है, इसका दो रो है तीन कॉलम, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन मल्टीप्लाई भी क्या पॉसिबल है? Not possible. डिवाइड तो मैट्रिक्स में होता ही नहीं है, ठीक है, ये ध्यान में रखना है चीजें, ठीक है। अभी फॉर एग्जांपल मैं एक क्वेश्चन करके दिखाता हूँ यहाँ पे कि आपको मैट्रिक्स का करना कैसे रहता है। जैसे for example A equal to यहाँ पे दिया है, सेम एग्जांपल लेता हूँ पे वन टू थ्री, यहाँ पे क्या लिया one two three, B equal to क्या हो गया यहाँ पे, बी इक्वल टू क्या हो सकता है वन माइनस वन माइनस टू, ऐसे ले लिया। अब यहाँ पे अब भी सेम चीज है जो देखा हम लोग ने, यहाँ पे कितना है थ्री इंटू वन, यहाँ पे कितना है वन इंटू थ्री, कितना रो है एक रो, कॉलम कितना वन टू थ्री, तो वन इंटू थ्री। अब जरा मेरे को बताओ क्या बोला मैंने, फर्स्ट मैट्रिक्स का कॉलम सेकेंड मैट्रिक्स का रो सेम होना चाहिए, तो क्या ये सेम है? बिल्कुल है। अगर ये सेम है तो इसका मतलब क्या हुआ, दोनों मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है। अब पॉसिबल है तो इसका आउटकम्स कितना आएगा, आउटकम्स भी देखना जरूरी है। तो आउटकम जब देखेंगे हम लोग तो यहाँ पे आउटकम देखो, यहाँ पे कितना बचा रो थ्री बचा, यहाँ पे कॉलम कितना बचा थ्री, मतलब कितना रो कितना कॉलम बनेगा, तीन रो तीन कॉलम, मतलब A eleven, A twelve, A thirteen, A twenty one, A twenty two, A twenty three, यहाँ पे क्या हो जाएगा A thirty one, A thirty two, A thirty three. अब बोलेंगे ये सर क्या है ए इलेवन, ये एक्चुअली में मैट्रिक्स को, मैट्रिक्स इज शो, मैट्रिक्स ऐसा लिख सकता हूं मैं, matrix elements, matrix elements is show is shown by A11, A12, A13, इस तरह के नंबर से शो किया जाता है। मतलब जो उसके एलिमेंट्स है उसके एलिमेंट को कैसे शो करते हैं, इस तरह के हम लोग नंबर से शो करते हैं। अल्फाबेट जो है स्मॉल होना चाहिए, कैपिटल नहीं होना चाहिए भाई। कैपिटल रहेगा तो प्रॉब्लम बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि आगे कैपिटल अभी बताऊंगा आगे कैपिटल है क्या, ठीक है। अभी ये जिस तरह से हुआ तो इसको मैं कैसा कर सकता हूँ, जब मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो A into B equal to, यहाँ पे ए इलेवन मतलब क्या बता रहा है, यहाँ पे ध्यान से देखो क्या बता रहा है, यहाँ पे ए इलेवन मतलब पहला रो पहला कॉलम, मतलब पहला रो का एलिमेंट पहला कॉलम के एलिमेंट, तो वन वन जा वन, राइट है, वन वन जा वन हो गया। फिर पहला रो दूसरा कॉलम, ये रो कौन सा है, ये मेरा रो आर वन है ना, ये ये कौन सा मेरा आर टू है, और ये कौन सा मेरा आर थ्री है, और ये देखूंगा C one C two C three, right है। अभी यहाँ पे क्या बोल रहा है, पहला रो का ही कॉलम कौन सा होना चाहिए, दूसरा, यहाँ पे वन माइनस वन हो गया। यहाँ पे first row third column, first row third column कितना हो गया, माइनस टू हो गया। अभी दूसरा क्या बोल रहा है, second row first column, column तो एक ही है, सेकंड रो टू वन जा टू हो गया। फिर क्या बोल रहा है, second row second column, second row second column कितना हो गया, माइनस टू हो गया। फिर क्या बोल रहा है, second row third column, second row, row कौन सा है, सेकंड रो थर्ड कॉलम कितना हो जाएगा, माइनस फोर। उसके बाद क्या बोल रहा है, थर्ड रो फर्स्ट कॉलम, क्योंकि पहला क्या शो करता है रो, सेकंड क्या शो करता है कॉलम, तो यहाँ पे थ्री वन जा थ्री हो गया। उसके बाद third row second column, third row second column कितना हो गया, माइनस थ्री। उसके बाद क्या बोल रहा है, third row third column minus six, कितना हो गया, माइनस सिक्स हो गया, ठीक है। तो ये मेरा ए इंटू बी यहाँ पे मैट्रिक्स का मल्टीप्लीकेशन हो गया। मैट्रिक्स का मल्टीप्लीकेशन बहुत हार्ड है लेकिन उतना ही ईजी है। उतना ईजी क्यों है, क्योंकि अगर हम ये कॉन्सेप्ट को समझेंगे नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए ये उल्टा सीधा आपको समझ में आना चाहिए कि भाई मैट्रिक्स के अंदर मल्टीप्लीकेशन किस तरह से करते हैं। ये तो रहा हमारा पूरा बेसिक। अब मेन हमारे matrices के ऊपर टॉपिक के ऊपर आते हैं कि व्हाट इज matrices के अंदर है क्या, matrices क्या है जिसके लिए हम लोग इतना सारा चीजें पढ़ रहे हैं। यहाँ पे सबसे पहले matrices के अंदर आपको ए इनवर्स निकालना रहता है। अब ए इनवर्स आपको दो तरीके से हम लोग निकाल सकते हैं, ध्यान से देखो यहाँ पे, ए इनवर्स हम लोग दो तरीके से निकाल सकते हैं। पहला हम लोग होता है एडजॉइंट मेथड, क्या बोलते हैं हम लोग, एडजॉइंट मेथड। ध्यान से देखो यहाँ क्या बोल रहा हूँ। दूसरा मेथड हमारा क्या है, elementary elementary transformation method, elementary transformation method. अब ये एडजॉइंट मेथड है क्या, इसके शॉर्टकट्स भी है, टू बाई टू का भी शॉर्टकट है, थ्री बाई थ्री का भी शॉर्टकट है। एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन मेथड के अंदर दो टाइप्स है। इसके अंदर है रो ट्रांसफॉर्मेशन मेथड, जहां पे हम लोग सिर्फ रो को इंटरचेंज करेंगे और उसमें कॉलम का इंटरफेयर नहीं डालेंगे। दूसरा मेरा है column transformation method, column transformation method. अब ध्यान दो यहाँ पे जो रो है इंपॉर्टेंट को इसका है, इसके अंदर इंपॉर्टेंट फिलहाल ये है, आईएमपी मैं यहाँ पे लिखता हूँ, that is more important. IMP जो मेरा यहाँ पे इंपॉर्टेंट सबसे ज्यादा है। अब ये है क्या एक्चुअली में, ए इनवर्स कब एग्जिस्ट करेगा, आप ए इनवर्स निकालोगे कब, हम लोग ने इसको देखे कि ए इनवर्स तभी निकलेगा जब डिटर्मिनेंट जो भी मैट्रिक्स रहेगा उसका डिटर्मिनेंट निकालू, अगर वो जीरो नहीं आता है तो ही मैं ए इनवर्स निकाल सकता हूँ। मतलब that matrix is also called as नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स। अब एग्जाम में कभी कभार पूछता है कि भाई ए इनवर्स निकालो, तो ए इनवर्स निकालने से पहले आपको ये कंडीशन पहले चेक करना है कि क्या ए इनवर्स के लायक ये मैट्रिक्स बना है कि नहीं बना है। क्योंकि क्वेश्चन में कभी कभार ऐसा देता है कि ए इनवर्स नहीं निकाल सकता, आप एग्जिस्ट ही नहीं करता, फिर भी लोग निकालते हुए चलते, तो थोड़ा ध्यान देना है चीज का, ठीक है। अभी एडजॉइंट मेथड क्या है, तो एडजॉइंट मेथड मालूम है, एडजॉइंट मेथड को आपको रो फैक्टर कॉलम फैक्टर अभी सब बताऊंगा क्या है, उस मेथड से हम लोग ये इनवर्स निकालें। लेकिन ये चीजों को समझने के लिए आपको पहले माइनर्स को फैक्टर समझना जरूरी है। माइनर को फैक्टर समझा तो ये समझेगा, और ये समझा तो ये समझेगा। कैसा देखते हैं। एडजॉइंट मेथड से निकालने का जो इनवर्स फॉर्मूला है, तो A inverse, A inverse equal to one upon determinant of A into adjoint of A, ये फॉर्मूला है। ये क्या है मेरा formula, main formula adjoint method से ए इनवर्स को निकालने के लिए। अब करेंगे कैसे इसको, देखो फॉर एग्जाम्पल एक क्वेश्चन दिया हुआ है A equal to two three minus four minus six. ध्यान से देखो क्या बोल रहा हूँ, two three minus four minus six. अब इसका शॉर्टकट मेथड अगर मैं बात करूं एडजॉइंट निकालने का, शॉर्टकट मेथड क्या निकालना है, एडजॉइंट। ध्यान से देखो क्या बोल रहा हूँ, शॉर्टकट मेथड निकालना अगर मेरे को एडजॉइंट डायरेक्ट निकालना है तो ए डी जे लिखा, adjoint of A equal to क्या करना रहता है, देखो इसका जो कॉलम है, ध्यान से देखो क्या बोल रहा है, इसका जो कॉलम है इसको ना रिप्लेस करो, मतलब इसको इसकी जगह पे लिखो, इसको इसकी जगह पे, कितना हो जाएगा माइनस सिक्स, ये क्या हो जाएगा टू। और इसका जो कॉलम जो इसका जो मतलब जो डायगोनल था इसको क्या है रिप्लेस करो, क्या इसका, इसको जो डायगोनल है उसको क्या करना है रिप्लेस करना है, मतलब टू की जगह माइनस सिक्स, माइनस सिक्स की जगह टू लिखना है, वो मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब इसके जो नॉन डायगोनल एलिमेंट्स है इनको अपनी जगह पे रखो, इनकी साइन को चेंज करो। जैसे यहाँ पे कितना थ्री तो कितना आ जाएगा माइनस थ्री, यहाँ पे कितना माइनस फोर तो कितना आ जाएगा फोर। हो गया एडजॉइंट ऑफ ए, हो गया शॉर्टकट मेथड से, लेकिन ये ये आपका एंट्रेंस एग्जाम के लिए जरूरी। अब इसी मेथड को अगर मेरे को निकालना है कि भाई फाइंड करो एडजॉइंट मेथड, तो हमको किससे फाइंड आउट करना पड़ता है, माइनर कोफैक्टर से, और एडजॉइंट आया तो मेरा ए इनवर्स निकलेगा। देख लो यहाँ पे सिर्फ क्या निकालना रहता है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए। तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए अगर एग्जिस्ट करेगा तो इनवर्स ऑटोमेटिक, क्योंकि देखो आप भी देखो ना, वन अपॉन अगर जीरो आ जाता है इसकी वैल्यू तो वन अपॉन जीरो क्या होता है इनफाइनाइट, जो कभी सॉल्व नहीं होगा, तो वहां से ए इनवर्स तो एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। तो ये समझना जरूरी है, ठीक है। अब मैं इसको जब सॉल्व करूंगा माइनर कोफैक्टर्स, तो माइनर कोफैक्टर निकालते कैसे, देखो माइनर बोले तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनर लिखता हूँ और इसको लिखते हैं हम लोग एम से। तो इसको सबसे पहले आपको कंपेयर करना है ए इलेवन, यहाँ पे क्या हो जाएगा ए ट्वेल्व, यहाँ पे कितना होगा ए ट्वेंटी वन, और ये क्या है ए ट्वेंटी टू। देखो यहाँ पे पीछे मैंने लिखा था यहाँ पे ए इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, ये पहले रो का इलेवन ट्वेल्व थर्टीन जितना भी रहेगा, उसके बाद सेकंड रो क्या चालू होगा twenty one twenty two twenty three, third row क्या चालू होगा thirty one thirty two thirty three, यही लिखना आपको, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है पहला रो था इलेवन ट्वेल्व, सेकंड रो आ गया ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू।
अब क्या निकालना है, एम इलेवन निकालना है। ध्यान से देखो एम इलेवन, तो टू बाई टू के अंदर जो माइनर्स निकालना है तो बहुत ईजी है। देखो करना क्या है, अगर एम इलेवन निकालना है तो इसके सामने वाली वैल्यू को लिख डालो। क्या है मेरा, इसके सामने वाली वैल्यू क्या है, माइनस सिक्स। फेस के सामने वाली फेस की वैल्यू को डिटेक्ट करो। उसके बाद अगर मेरे को एम ट्वेल्व निकालना है तो एम ट्वेल्व कौन सा ये, इसके सामने वाली वैल्यू कौन सा ये, लिख डालो, ठीक है। उसके बाद एम थर्टीन निकालना है, एम थर्टीन तो है नहीं इसमें, तो क्या आएगा एम ट्वेंटी वन, ठीक है। तो देखना कभी अगर गलती क्या होती है, हम एम थर्टीन निकालते हैं जबकि क्वेश्चन में दिया ही नहीं है। एम ट्वेंटी वन निकालो तो इसका ये एम ट्वेंटी वन है, इसके अपोजिट में कौन है ये, तो ये हो जाएगा minus four. M twenty two अगर निकालना है तो एम ट्वेंटी टू कौन सा ये, इसके अपोजिट में कौन सा ये, तो इसका हो जाएगा ये। समझ में आई है। अब इसका निकालना को फैक्टर, क्या निकालना आपको, को फैक्टर। ध्यान से देखो को फैक्टर, को फैक्टर मैं एक बार समझाऊंगा कि निकालना क्या, उसके बाद हम लोग डायरेक्ट मेथड से करते हैं। कभी कभार को फैक्टर हमको समझने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट भी हम कर सकते हैं, लेकिन हमको समझना जरूरी है कि को फैक्टर आया कैसे, ठीक है। मेरे को किसका को फैक्टर निकालना पड़ेगा पहले, इलेवन का, तो ए इलेवन लिखते हैं यहाँ पे। ध्यान से देखो, माइनस वन बाय डिफॉल्ट मतलब अपनी तरफ से लिखना है। यहाँ पे कितना है वन वन, तो यहाँ पे क्या लिखना है वन प्लस वन, जितना भी नंबर यहाँ पे रहेगा उतना वन प्लस वन। उसके बाद मल्टीप्लाई, किसका कोफैक्टर निकाल रहे हैं ए इलेवन का, तो माइनर भी उसका मल्टीप्लाई में लिखो। समझ में आया। अब यहाँ पे देखो माइनस वन का क्या होता है, माइनस वन ही रहेगा। यहाँ पे क्या होगा वन प्लस वन कितना है टू, एम इलेवन कितना है माइनस सिक्स। अब माइनस वन का अगर मैं स्क्वायर करूंगा तो क्या होगा, तो यहाँ पे आपको याद रखना पड़ेगा कि भाई जितना भी माइनस का अगर इवन नंबर पावर में आता है तो प्लस बन के बाहर निकलता है, ऑड नंबर अगर पावर में आता है तो माइनस बन के बाहर निकलता है। तो ये कितना इवन नंबर है, इवन नंबर क्या हो गया मेरा, इवन नंबर यहाँ पे लिखता हूँ देखो इवन नंबर, इवन नंबर क्या है मेरा यहाँ पे, बहुत ईजी चीज है। इवन नंबर क्या हो गया जीरो टू फोर सिक्स एट, ये सब क्या है इवन नंबर। अगर ऑड नंबर की बात करूँ तो ऑड नंबर मेरा क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऑड नंबर किससे चालू होता है वन थ्री फाइव सेवन, तो ये जो one three five seven nine ये सब जो नंबर आएंगे इसमें निगेटिव बाहर आएगा और इसमें क्या आएगा पॉजिटिव बन के बाहर आएगा, ठीक है। अभी क्या हो गया, ये माइनस वन का हो जाएगा स्क्वायर तो प्लस हो गया, तो कितना आएगा वन इंटू माइनस सिक्स, कितना आ गया माइनस सिक्स, जो माइनर था वही कोफैक्टर होगा। अब लॉजिक से अभी इसको आगे करेंगे। ए ट्वेल्व की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे क्या करूंगा माइनस वन बाई डिफॉल्ट, उसके बाद यहाँ पे वन प्लस टू तो क्या हो जाएगा one plus two into A twelve निकाल रहे हैं हम लोग, तो माइनर भी एम ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करूंगा तो इक्वल टू माइनस वन कितना है यहाँ पे, वन प्लस टू कितना है थ्री, एम ट्वेल्व कितना था थ्री, ठीक है। यहाँ पे अभी माइनस वन का क्यूब करूंगा तो कितना होगा माइनस वन इंटू थ्री, तो कितना हो गया माइनस थ्री। सेम चीज है ए ट्वेंटी वन का अगर मैं करूँ तो ए ट्वेंटी वन में minus one by default, two plus one यहाँ पे two plus one into M twenty one करूंगा इक्वल टू यहाँ पे minus one raise to three into M twenty one की वैल्यू कितना है minus four equal to minus one जब बाहर आएगा तो क्या आएगा माइनस वन ही बन के, क्योंकि यहाँ पे क्या है ऑड नंबर, ऑड नंबर क्या बोलता है निगेटिव। उसके बाद माइनस फोर यहाँ पे कितना देगा ये माइनस माइनस प्लस और फोर वन जा फोर, ये हो गया ए ट्वेंटी वन को फैक्टर हो गया। अब को फैक्टर जो है यहाँ पे दो चीजें लिखना मैं भूल गया हूँ, तो को फैक्टर जो डिनोट किया जाता है, को फैक्टर is denoted by, देखो कोफैक्टर को डिनोट करते हैं हम लोग ए से भी डिनोट करते हैं एंड कैपिटल सी से भी करते हैं। तो कभी कंफ्यूज नहीं होना भाई, कैपिटल सी भी आता है। तो ये कैसा है आपके एमसीक्यू वाले क्वेश्चन में भी ऐसा आ सकता है कि कोफैक्टर डिनोटेड बाय, तो सी आया तो सी से कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि सी जो हमारा कोफैक्टर को हम लोग कैपिटल सी से भी डिनोट करते हैं। ठीक है, अभी ए ट्वेंटी वन हो गया। ए ट्वेंटी टू की अगर मैं बात करूं यहाँ पे, तो ए ट्वेंटी टू है क्या, यहाँ पे minus one by default, two plus two into M twenty two equal to क्या हो जाएगा, माइनस वन का फोर इंटू एम ट्वेंटी टू की वैल्यू कितना है टू, यहाँ पे माइनस वन का जब फोर करूंगा तो कितना होगा, वन हो जाएगा, because it is even number, into two equal to कितना आ गया टू। ये क्या हो गया मेरा कोफैक्टर हो गया। बस इतना ही करना रहता है माइनर कोफैक्टर में, लेकिन निकालना क्या है, एडजॉइंट निकालना है ना, तो कोफैक्टर ऑफ मैट्रिक्स लिखो यहाँ पे, कोफैक्टर ऑफ मैट्रिक्स मतलब निकालना जो आपने कोफैक्टर निकाला है उसको किसके फॉर्मेट में लिखना है आपको, मैट्रिक्स के फॉर्मेट में लिखना है। किसके फॉर्मेट में, मैट्रिक्स के फॉर्मेट में। और मैट्रिक्स है क्या, माइनस सिक्स माइनस थ्री, यहाँ पे क्या हो गया फोर अब टू, क्योंकि देखो ए इलेवन की जगह ये था, ए ट्वेल्व की जगह ये है, ए ट्वेंटी वन की जगह ये है, ए ट्वेंटी टू की जगह ये है। ठीक है, कोफैक्टर ऑफ मैट्रिक्स आपने निकाल लिया। अब करना क्या है, कोफैक्टर ऑफ मैट्रिक्स को ए आई जे मानो, क्या मानना है, ए आई जे। और फिर से जो क्वेश्चन था वही लिखो, मतलब जो आपने सॉल्यूशन निकाला माइनस सिक्स फोर माइनस थ्री और क्या हो गया ये टू हो गया। इसको ट्रांसपोज करो, एडजॉइंट ऑफ ए जो निकलता है, आपने जो ए आई जे निकाला हुआ कोफैक्टर ऑफ मैट्रिक्स, इसको मैं ट्रांसपोज अगर करूंगा तो यही मेरा एडजॉइंट ऑफ ए होता है। अब ट्रांसपोज है क्या भाई, याद करो जरा, ये एलिमेंट को सेम रखना रहता है आपको, डायगोनल एलिमेंट्स को, माइनस सिक्स माइनस टू को मैंने सेम रखा, इनके एलिमेंट्स को क्या करना रहता है, इंटरचेंज, मतलब एक दूसरे को रिप्लेस। तो माइनस थ्री की जगह फोर, फोर की जगह थ्री, तो क्या हो जाएगा माइनस थ्री और फोर। और मैंने शॉर्टकट मेथड से क्या निकाला था, जरा दोनों आंसर मैच करो, माइनस सिक्स फोर माइनस थ्री और ये कितना हो गया माइनस टू। अब ये माइनस टू कैसे आया भाई, कुछ तो गड़बड़ है यहाँ पे। अच्छा यहाँ पे देखो, यहाँ पे टू ही है, मैंने गलती से माइनस टू लिखा था, ओके बाय मिस्टेक हो गया था। तो मतलब यहाँ पे जो आपका आंसर हुआ वो मेरा राइट आंसर हो गया। ठीक है, ये तो शॉर्टकट मेथड था, ये आपको इस तरह से। अब आपने एडजॉइंट ऑफ ए निकाल लिया है, अब एडजॉइंट ऑफ ए निकाला तो ए इनवर्स निकलेगा ना, तो निकलने के क्या है, तो सबसे पहले आपको इतना सारा करना नहीं है जब भी आप ए इनवर्स निकालोगे, सबसे पहले आपको डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालना है, because if determinant A is equal to zero then A inverse does not exist. तो हम मैक्सिमम बच्चे गलती क्या करते हैं, हम लोग गलती क्या करते हैं मालूम है, हम क्या करते हैं कि पहले एडजॉइंट ऑफ ए फटाफट फटाफट निकालते चलते हैं। ऐसा नहीं करना है, क्यों? क्योंकि डिटर्मिनेंट ऑफ अगर जीरो आ गया तो ए इनवर्स एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, तो हम टाइम वेस्ट करते हैं अपना। तो थोड़ा सा ये दिमाग लगाओ, ठीक है। तो यहाँ पे डिटर्मिनेंट ऑफ ए अगर मैं निकालूं, determinant of A equal to कितना हो जाएगा, माइनस सिक्स, इसका इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो minus six into two minus by default minus four into three, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा माइनस सिक्स का कितना हो गया, टू से मल्टीप्लाई करो माइनस ट्वेल्व, ये माइनस माइनस प्लस, और देखो फोर थ्री जा कितना हो गया ट्वेल्व हो गया, कितना हो गया फोर थ्री जा ट्वेल्व, ये कितना आ गया जीरो आ गया। तो ये एग्जिस्ट कर रहा है क्या, ये एग्जिस्ट करेगा ही नहीं। क्यों नहीं एग्जिस्ट करेगा? Because determinant of A equal to zero, तो ए इनवर्स पॉसिबल ही नहीं है। अगर मेरे को निकालने बोलता मैं इस मेथड तो मेरा टाइम वेस्ट होता। अब हम लोग एडजॉइंट मेथड जो है थ्री बाई थ्री के मैट्रिक्स से देखेंगे कि भाई थ्री बाई थ्री के मैट्रिक्स में एडजॉइंट कैसे निकाल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपका जो यहाँ पे दिया हुआ है A equal to A equal to matrix दिया हुआ है one two minus one minus two minus one three minus four minus five minus one, ऐसा मैं बोलता हूँ यहाँ पे कि ऐसा कुछ भी रैंडम एक क्वेश्चन मैंने ले लिया है, ठीक है। अभी रैंडम क्वेश्चन से मैं पहले शॉर्टकट मेथड से निकालूंगा कि एडजॉइंट निकलता कैसे है। ध्यान से देखो शॉर्टकट मेथड, क्योंकि एडजॉइंट निकल गया तो मेरे को ये सब निकालने में प्रॉब्लम नहीं है ये सब, लेकिन एडजॉइंट निकालने के लिए मेरे को माइनर कोफैक्टर से जाना पड़ता है और थ्री बाई थ्री के माइनर कोफैक्टर थोड़ा सा टिपिकल है। टिपिकल कैसा है? थोड़ा सा चैलेंजिंग है कि भाई आपको माइनर, क्योंकि एक प्लस माइनस की गलती हुई तो क्या होगा। अब ये जो है ना, ये इसको भी शॉर्टकट मेथड से है। शॉर्टकट मेथड क्या, देखो यहाँ पे एक चीजें लिख रहा हूँ मैं, यहाँ पे थोड़ा ध्यान दो। यहाँ पे शॉर्टकट मेथड क्या है, यहाँ पे यहाँ पे एक स्क्वायर टाइप का बना रहा हूँ मैं, देखो यहाँ पे स्क्वायर टाइप का किस तरह से बना रहा हूँ, तो अलग लेवल के स्क्वायर बना रहा हूँ। यहाँ पे एलिमेंट्स क्या है मेरा, ये मेरा रखता हूँ मैं यहाँ पे ट्वेल्व, ध्यान से देखो A twelve, A twenty one, A twenty three और A thirty three, sorry A thirty two, कितना है थर्टी टू। अब ये है क्या एक्चुअली में, ये जब नंबर देखोगे ना तो ये जब जब नंबर आएगा तो वहां पे वैल्यू निगेटिव रहेगा, ये बाय डिफॉल्ट चलता ही है, निगेटिव रहेगा। यहाँ पे वैल्यू क्या रहेगा, निगेटिव रहेगा। अब बोलेंगे सर ये कैसे मालूम, देखेंगे, क्योंकि ये वैल्यू ना कोफैक्टर को इतना बड़ा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट हमको करना है। एक बार माइनर अच्छे से निकाल लिया आपने ना, कोफैक्टर डायरेक्ट निकाल सकते हैं, मतलब इतनी वैल्यू पे जो भी माइनर आएगा उसका अगर प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस है तो प्लस हो जाएगा। तो वो होगा कैसे, वो चीजें देखते हैं हम लोग, ठीक है। अब मैं सबसे पहले क्या निकालूंगा, मैं एडजॉइंट ऑफ ए निकालना है, तो एडजॉइंट ऑफ ए से पहले मैं क्या निकालूंगा, डिटर्मिनेंट। डिटर्मिनेंट क्यों निकालूंगा कि मैंने मान लो ए इनवर्स निकालना है मेरे को, तो ए इनवर्स निकालने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, determinant, because it is having a non singular matrix then A inverse is an exist, right. Non singular matrix या फिर इन्वर्टिबल मैट्रिक्स, ये ध्यान में रखो। तो मैं डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालता हूँ यहाँ पे। तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालने का तरीका क्या है, ये ड्रॉप करना है आपको, ये ड्रॉप, ये ड्रॉप किए, ये ड्रॉप किए, बचा क्या एक दो तीन चार। तो पहले इसका इसका मल्टीप्लाई होगा, तो यहाँ पे देखो कैसा मल्टीप्लाई होगा, ये वन रखा मैं, वन रखूंगा यहाँ पे, और यहाँ पे क्या होगा माइनस वन का माइनस वन से मल्टीप्लाई होगा वन, और ये माइनस कितना हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, और फाइव थ्री या फिफ्टीन। समझ में आई है? अभी क्या माइनस टू है, तो यहाँ पे जब ऊपर वाले आर वन से चलूंगा मैं तो प्लस रहता है, फिर माइनस रहता है, फिर प्लस रहता है। ऊपर वाले आर वन के रो से बात करूंगा। अब are to से जाएंगे तो चेंज अलग होता है। ये मालूम है आपके सीबीएसई में डेंजरस है, सीबीएसई में कभी are to से एक्सपांड करने बोलता है, कभी आर थ्री से बोलता है, तो आपको मालूम होना चाहिए। ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया ना, बहुत ईजी है यार। ये कॉन्सेप्ट में ये माइनस कैसे पता चला, क्योंकि देखो ए ट्वेल्व क्या आता है माइनस, इसलिए प्लस माइनस प्लस। बाकी अगर ये ट्वेंटी वन से रहता तो ट्वेंटी वन प्लस चलता, सॉरी ट्वेंटी वन माइनस चलता, फिर ये प्लस चलता, फिर ये माइनस, क्योंकि देखो ट्वेंटी थ्री भी माइनस में है। बताता हूँ, वो भी बताता हूँ मैं कैसा होगा, ठीक है। अब ये माइनस टू था, बाय डिफॉल्ट मैंने माइनस वन था तो कितना हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा।
अभी ये ड्रॉप करूंगा, ये ड्रॉप करूंगा, इसका इसके साथ मल्टीप्लाई और इसका इसके साथ मल्टीप्लाई, क्या हो जाएगा माइनस टू, टू का टू का माइनस वन से मल्टीप्लाई किया माइनस टू, और ये माइनस और माइनस हो जाएगा प्लस, लेकिन माइनस एक बाई डिफॉल्ट है, और इसका इसका मल्टीप्लाई जब हुआ तो प्लस कितना हो जाएगा फाइव वन जा फाइव हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस होगा, ये बाई डिफॉल्ट माइनस पहले से था, ठीक है। अभी प्लस माइनस माइनस हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे प्लस होना चाहिए लेकिन माइनस है, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा माइनस फोर, ये ड्रॉप किया, ये ड्रॉप किया, थ्री टू जा सिक्स, माइनस बाई डिफॉल्ट, और ये माइनस माइनस हो गया प्लस वन वन जा वन, ठीक है। अभी नेक्स्ट स्टेप में वन, ये कितना हो गया सिक्सटीन हो गया, उसके बाद प्लस टू, ये कितना हो गया माइनस सेवन, ये कितना हो गया माइनस फोर, ये सिक्स में से वन गया कितना बचा फाइव, यहाँ पे सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, और ये plus minus minus seven two जा फोर्टीन, और ये माइनस फाइव फोर जा ट्वेंटी। अभी नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा सिक्सटीन में से फोर्टीन गया कितना कैरी बचा टू, और यहाँ पे माइनस ट्वेंटी इक्वल टू कितना आएगा माइनस एटीन। क्या ये इक्वल टू जीरो है? Does not equal to zero, ऐसा लिखूंगा मैं। फिर यहाँ पे लिखूंगा A inverse is an exist, मतलब ये कंफर्म पता चल गया कि इससे ए इनवर्स निकलेगा, हंड्रेड परसेंट निकलेगा, ठीक है। अभी जब हम लोग आगे बढ़ेंगे तो करेंगे कैसे, देखो अब शॉर्टकट मेथड में बताने वाला था कि इसका शॉर्टकट मेथड से कैसा, तो सबसे पहले एडजॉइंट निकालेंगे हम लोग। तो एडजॉइंट निकालने के लिए शॉर्टकट मेथड करना क्या, देखो यहाँ पे मैं पेंसिल से करता हूँ, ध्यान से देखो। हाँ, करना क्या आपको, यहाँ से चालू करना है, यहाँ तक का रिटर्न इसके ऊपर ही आना है, मतलब स्टार्ट यहाँ से। अब ये क्या है, ये देखो यहाँ पे कुछ शॉर्टकट मेथड है, यहाँ पे कैसा होगा माइनस वन थ्री माइनस टू फिर से माइनस वन। ध्यान से देखो ये शॉर्टकट मेथड निकालने का एडजॉइंट थोड़ा सा अलग ट्रिक है। उसके बाद फिर, फिर क्या करूंगा, यहाँ से स्टार्ट करूंगा और फिर यहीं पे आके खत्म करूंगा, ठीक है। ध्यान से देखो क्या बोल रहा हूँ, यहाँ से स्टार्ट किया और वहीं पे आके मेरे को खत्म करना है। यहाँ पे कैसे करूंगा, अभी यहाँ पे भी सेम चीजें, minus five minus one minus four minus five, ठीक है। अभी तीसरा इसके ऊपर आऊंगा मैं, यहाँ से स्टार्ट करूंगा, यहाँ पे आने के बाद फिर से इसी के ऊपर आऊंगा मैं। तो यहाँ से स्टार्ट जब मैंने किया तो ये देखो कहाँ से चालू किया मैंने, टू माइनस वन वन और ये हो गया टू। और जो आपने पहला लिखा था, ये पहला जो रो बनाया था सेम उसको एक बार और रिपीट करना है आपको, minus one three minus two minus one. करना कैसे फिर से देख लो, मिडल वाला जो आपका कॉलम है उस कॉलम को मिडल वाला जो आपका एलिमेंट्स है वहां से स्टार्ट करना, मतलब ए ट्वेंटी टू से चालू करेंगे, ए थर्टी टू आएगा, फिर से मेरा ए ट्वेल्व आएगा, फिर से मेरा ए ट्वेंटी टू, फिर आपके थर्ड वाले कॉलम से चालू करेंगे एक दो तीन चार, ऐसे चलना, मतलब आपको लेना कॉलम लेकिन लिखना कितना हॉरिजॉन्टल। फिर आपको यहाँ पे थर्ड पे यहाँ से क्या पहला कॉलम लेंगे वन टू थ्री फोर, उसके बाद जो आपने पहला लिया था सेम उसको वैसे लिख लेना है, ठीक है। अभी मेरे को करना क्या है यहाँ पे एडजॉइंट ऑफ ए करना है। क्या करना है यहाँ पे, एडजॉइंट ऑफ ए निकालना है। ध्यान से देखो एकदम, हाँ, एडजॉइंट ऑफ ए कैसा निकलेगा यहाँ पे, एडजॉइंट ऑफ ए मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ। ध्यान से देखो, तो माइनस वन जा माइनस का इसके साथ करूंगा तो क्या होगा प्लस, तो वन वन जा वन, और ये थ्री फाइव जा फिफ्टीन, लेकिन माइनस है तो क्या हो जाएगा यहाँ पे देखो, माइनस वन का जब मैं वन से माइनस वन से करूंगा तो माइनस वन माइनस और ये माइनस थ्री, यहाँ पे थ्री इंटू माइनस फाइव, ध्यान से देखो हाँ, तो माइनस माइनस प्लस और ये माइनस माइनस हो गया प्लस, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, कितना हो गया ये होगा आंसर आ जाएगा सिक्सटीन आ जाएगा, कितना आ जाएगा ये सिक्सटीन, ठीक है। दूसरा देखो, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ किया, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ, एक बार देख लेंगे ना बहुत ईजी है। आगे जब बढ़ूंगा तो अभी क्या हो जाएगा यहाँ पे देखो, माइनस फोर से कितना हो जाएगा, माइनस फोर और थ्री से कितना, माइनस ट्वेल्व, और माइनस बाई डिफॉल्ट यहाँ पे कैसा होगा देखो, three into minus four minus by default minus two into minus one, तो कितना हो गया माइनस फोर से जब किया तो माइनस ट्वेल्व हो गया, उसके बाद माइनस माइनस हो गया, सॉरी माइनस और माइनस अंदर क्या हो गया प्लस, तो माइनस ट्वेल्व और माइनस टू कितना रहेगा माइनस फोर्टीन, कितना हो गया माइनस फोर्टीन। अभी देखो इसका मल्टीप्लाई इसके साथ होगा, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ और इसका मल्टीप्लाई इसके साथ, ध्यान से देखो क्या चल रही है। अभी ये माइनस टेन हो जाएगा, माइनस टेन क्यों होगा, सॉरी माइनस टेन नहीं होगा प्लस टेन हो जाएगा, क्यों, क्योंकि माइनस माइनस हो गया प्लस, फाइव टू जा टेन, और ये भी माइनस माइनस हो गया प्लस, तो टेन माइनस फोर कितना हो जाएगा मेरा सिक्स आ जाएगा यहाँ पे, कितना हो गया सिक्स। ये शॉर्टकट मेथड बता रहा हूँ, थोड़ा सा ये भी प्रोसेस लंबा है लेकिन इससे थोड़ा ईजी है, ताकि आपको टैली भी कर सकते हो कि आपने जो एडजॉइंट ऑफ ए निकालेंगे सेम प्रोसेस से तो आपका आंसर राइट है या नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में जब करूंगा, अब ये मेरा पहला वाला रो जो है ये मिस हो गया, ये कैंसिल हो जाएगा, अभी इसका रो का कोई वैल्यू नहीं। अब इसका मल्टीप्लाई इसके साथ, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस और फाइव वन जा फाइव, और ये माइनस यहाँ प्लस नहीं है तो ये भी माइनस, और बाय डिफॉल्ट जो माइनस था वो माइनस माइनस हो गया प्लस, तो फाइव वन जा फाइव और टू कितना हो गया सेवन हो गया, कितना हो गया सेवन हो गया। समझ में आया कैसा, देखो minus five into minus one by default minus minus one into two, तो माइनस फाइव माइनस माइनस हो गया प्लस और ये माइनस माइनस हो गया प्लस, टू वन जा टू इक्वल टू सेवन, समझा। अभी नेक्स्ट स्टेप, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ, तो यहाँ पे माइनस वन और ये देखो माइनस माइनस दोनों पास है, तो माइनस वन और माइनस फोर कितना हो जाएगा माइनस फाइव, कितना आ गया यहाँ पे माइनस फाइव। अभी नेक्स्ट स्टेप में जाऊंगा तो माइनस एट और यहाँ पे कुछ भी नहीं है, एक ही माइनस है तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो माइनस एट और प्लस फाइव कितना आ जाएगा माइनस थ्री। ये जब आप करेंगे ना तो कंटिन्यू याद हो जाएगा। उसके बाद देखो यहाँ पे भी समझ लो ये हो गया और ये भी हो गया, अब दूसरा वाला एक्सपायर हो जाएगा। अब तीसरे वाले की बात करूंगा, तीसरा वाला इसके साथ इसके जुड़ेगा, इसका वाला मल्टीप्लाई इसके, तो थ्री टू या सिक्स, ये minus minus plus, by default minus जो था वो तो माइनस रहेगा, लेकिन उसके बाद माइनस माइनस प्लस हुआ तो सिक्स में से वन जाएगा कितना बचेगा फाइव बचेगा यहाँ पे, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे इसका वाला इसके साथ मल्टीप्लाई होगा और इसका वाला इसके साथ मल्टीप्लाई, तो कितना होगा ये माइनस माइनस प्लस, तो टू वन जा टू, और यहाँ पे कुछ भी नहीं है सिर्फ प्लस प्लस है तो माइनस बाय डिफॉल्ट आएगा, तो टू माइनस थ्री कितना हो जाएगा माइनस वन। अभी उसके बाद क्या बचा, ये वाला इसके साथ मल्टीप्लाई हो तो एक ही जगह माइनस है तो माइनस वन, और यहाँ पे एक जगह माइनस है तो पहले माइनस जो बाय डिफॉल्ट रहेगा वो माइनस और ये माइनस मिलके प्लस हो जाएगा, तो माइनस वन प्लस फोर कितना हो जाएगा थ्री आ जाएगा, ठीक है। ये एडजॉइंट ऑफ ए आपको इस मेथड से निकालोगे तो आना ही चाहिए, ठीक है। अब आ, आने वाले मेथड से कैसा करेंगे देखते हैं, वो माइनर कोफैक्टर से कैसा निकालना आपको। तो माइनर कोफैक्टर से निकालने के लिए सेम चीज है, मैं क्या करूंगा यहाँ पे एम इलेवन पहले लिख लेता हूँ मैं, एम ट्वेल्व, उसके बाद क्या है एम थर्टीन, क्योंकि है कितना eleven twelve thirteen twenty one twenty two twenty three thirty one thirty two thirty three, इस तरह से रहेगा। यहाँ पे लिखता हूँ मैं ट्वेंटी वन इक्वल टू, यहाँ पे सब जगह इक्वल टू लिख लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे एम ट्वेंटी टू, उसके बाद यहाँ पे कितना आएगा M twenty three equal to, उसके बाद कितना आएगा M thirty one equal to, इसमें क्या आएगा M thirty two equal to, इसमें क्या आएगा एम थर्टी थ्री। अभी होगा कैसे निकालेंगे, कैसे ये ड्रॉप करूंगा, ये ड्रॉप करूंगा, सेम मेथड है, लेकिन डिटर्मिनेंट के अंदर क्या था वैल्यू भी लेते थे, इसमें वैल्यू लेना है, जो वैल्यू है उसको ड्रॉप करना है। ये ड्रॉप करूंगा, ये ड्रॉप कितना आया वन वन जा वन, और ये कितना होगा फाइव थ्री जा फिफ्टीन, कितना हो गया सिक्सटीन हो गया। यहाँ पे कितना हो जाएगा सिक्सटीन। उसके बाद ट्वेल्व की वैल्यू कितना आएगा, ट्वेल्व ये है, ये ड्रॉप किया मतलब ये पूरा ड्रॉप किया और ऊपर वाले एलिमेंट को ड्रॉप किया, क्या बचा मेरा two minus one minus one minus five minus one, तो कितना हो जाएगा माइनस टू, और ये माइनस फाइव कितना हो जाएगा माइनस सेवन, कितना हो गया ये माइनस सेवन, यहाँ पे कितना हो जाएगा माइनस सेवन, ठीक है। उसके बाद एम थर्टीन, एम थर्टीन ये ड्रॉप किया, ये ड्रॉप किया, थ्री टू जा सिक्स और माइनस वन, तो सिक्स में से वन जाएगा कितना बचेगा फाइव बचेगा। एक गलती होती है मालूम है, एक गलती से पूरा आंसर गलत आता है। उसके बाद एम ट्वेंटी वन ये ड्रॉप करना है, ये ड्रॉप करना है, तो बचा क्या minus one minus minus two three और माइनस फोर, तो टू वन जा टू और माइनस फोर, और वहाँ पे मेरा जो माइनस बाय डिफॉल्ट तो प्लस हो जाएगा, तो टू वन जा टू और फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो ये प्लस हो गया और ये प्लस हो गया, तो कितना हो गया ट्वेल्व और टू कितना हो गया फोर्टीन, कितना आ गया यहाँ पे फोर्टीन आ गया। उसके बाद ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू कौन सा ये एलिमेंट, ये ड्रॉप करूंगा, ये ड्रॉप करूंगा, तो ये माइनस का वन से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस वन, उसके बाद इसका इसका मल्टीप्लाई होगा तो माइनस फोर, तो माइनस वन और माइनस फोर कितना हो जाएगा माइनस फाइव, कितना आ गया माइनस फाइव। देखिए मैं यहीं से कर रहा हूँ, यहाँ पे कुछ भी नहीं देख रहा हूँ, अभी ऑटोमेटिक आंसर मैच होना चाहिए इससे कि भाई आपका जो आंसर आया है ये आंसर मैच होना ही चाहिए। अभी नेक्स्ट स्टेप में जब जाऊंगा तो क्या होगा मेरा, कितना मैंने निकाल लिया यहाँ पे, यहाँ पे समझ लो मैंने कितना निकाल लिया यहाँ पे एम ट्वेंटी टू का, एम ट्वेंटी थ्री क्या होगा, ये एम ट्वेंटी थ्री है, ये ड्रॉप किया, ये ड्रॉप किया, क्या बचा थ्री वन और minus two minus one minus two, three one जा थ्री और माइनस टू कितना हो गया वन आ गया, थ्री में से टू जाएगा कितना बचेगा वन बचेगा, ठीक है। अभी नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं यहाँ पे क्या है थर्टी वन, ये ड्रॉप किया, ये ड्रॉप किया, क्योंकि भाई आपका इस तरह से ड्रॉप करने का प्रोसेस कैसे चलता है, हमेशा राइट एंगल पे ही चलता है, या तो वो ऐसा ड्रॉप हो सकता है, या तो वो ऐसा ड्रॉप हो सकता है, या तो वो ऐसा ड्रॉप हो सकता है, या तो फिर ऐसा ड्रॉप हो सकता है। इस तरह कैसे, ऐसा कभी नहीं होगा कि इस तरह से ड्रॉप हो या फिर इस तरह से ड्रॉप हो, ऐसा कभी नहीं होगा, ये ध्यान में रखो, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट स्टेप में जब मेरा क्या है थर्टी वन, तो ये ड्रॉप किया, ये ड्रॉप किया, तो फाइव टू जा टेन, टेन हो गया माइनस माइनस प्लस, और ये भी माइनस माइनस प्लस हुआ, लेकिन बाय डिफॉल्ट माइनस है, तो टेन में से फोर जाएगा कितना बचेगा सिक्स बचेगा यहाँ पे, ठीक है। अभी नेक्स्ट स्टेप में जब जाऊंगा यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या हुआ थर्टी टू, थर्टी टू का क्या रहेगा, ये ड्रॉप किया, ये ड्रॉप किया, माइनस फाइव, और ये कितना हो जाएगा एक ही माइनस हो तो एक क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो माइनस फाइव और कितना हो गया प्लस एट, तो माइनस फाइव प्लस एट कितना होगा थ्री हो जाएगा, क्योंकि प्लस एट है और माइनस फाइव है, ठीक है, तो प्लस थ्री आ गया। ये ड्रॉप किया, ये ड्रॉप किया, माइनस वन और बाय डिफॉल्ट माइनस है तो एक माइनस यहाँ पे भी माइनस माइनस प्लस, तो माइनस वन प्लस फोर कितना आ गया थ्री आ गया। अब ध्यान दो यहाँ पे क्या निकालना है, ये क्या है मेरा माइनस है, ये क्या मेरा माइनर है। अभी निकालना क्या आपको को फैक्टर निकालना है, क्या निकालना, कोफैक्टर। एक बार समझ लेना, बहुत ईजी है, थोड़ा समझ के लो सिर्फ। अब कोफैक्टर निकालने के लिए थोड़ा मेथड पुराना याद करो। पुराना मेथड बोले तो जो यहाँ पे पिछला बताया ना आपको, ये चीजें ये ध्यान में रखो कि भाई ये मेथड क्या है कि ए ट्वेल्व क्या है, माइनस है, मतलब जहां जहां माइनस रहेगा ये चारों जगह ही माइनस है तो प्लस हो जाएगा, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, ये सिर्फ चार जगह पे, ठीक है। और चार जगह है कौन सा, ट्वेल्व, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी थ्री और थर्टी टू। तो आप देखो यहाँ पे कोफैक्टर, कोफैक्टर मेरा क्या रहेगा, एम इलेवन सब जगह, सॉरी कोफैक्टर को कैपिटल से लिखते ए से, कैपिटल ए से लिखते इलेवन, यहाँ पे कितना हो जाएगा ट्वेल्व, उसके बाद क्या है थर्टीन, यहाँ पे कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन इक्वल टू, यहाँ पे कितना होगा ट्वेंटी टू इक्वल टू, यहाँ पे कितना होगा ट्वेंटी थ्री इक्वल टू, उसके बाद यहाँ पे कितना है थर्टी वन इक्वल टू, यहाँ पे कितना है थर्टी टू इक्वल टू, यहाँ पे कितना है थर्टी थ्री इक्वल टू, ठीक है। अभी नेक्स्ट स्टेप में जब जाऊंगा तो नेक्स्ट स्टेप में कैसा होगा, क्या करना है आपको, ए इलेवन, ए इलेवन के लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे, यहाँ पे कितना मेरा ए ट्वेल्व, ध्यान से देखो यहाँ पे A twelve, A twenty one, A twenty thirty two और ए ट्वेंटी थ्री, इसी जगह पे सिर्फ माइनस है तो प्लस, प्लस है तो माइनस। ये ए इलेवन आया क्या, नहीं, तो जितना मेरा माइनर है उतना ही कोफैक्टर होगा। ट्वेल्व है क्या, हाँ है, तो यहाँ पे माइनस है तो क्या जाएगा, प्लस सेवन हो जाएगा। ध्यान से देखो थर्टीन है क्या इसमें कहीं, नहीं है, तो जो माइनर है वही मेरा कोफैक्टर होगा। ट्वेंटी वन है क्या इसके अंदर, है, तो मेरा अगर प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, तो यहाँ प्लस फोर्टीन है तो कितना होगा माइनस फोर्टीन, ठीक है। ट्वेंटी टू है क्या, नहीं है, मतलब जो माइनर है वही मेरा कोफैक्टर भी होगा। ट्वेंटी थ्री है क्या, है, मतलब इसके अंदर अगर प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, यहाँ पे प्लस वन है तो कितना होगा माइनस वन। अब देखो थर्टी वन है क्या, नहीं है, तो जो माइनर वही मेरा कोफैक्टर। थर्टी टू है क्या, हाँ है, मतलब यहाँ पे प्लस थ्री तो यहाँ पे कितना होगा माइनस थ्री। थर्टी थ्री है क्या, नहीं, तो जो यहाँ पे रहेगा वही यहाँ पे रहने वाला। कितना ईजी है, सेम मेथड पे यही फॉलो करते हुए चलना है। अब ये मेथड से निकालते तो बहुत लंबा प्रोसेस होता, तो आपको सिर्फ ये समझना है कि हुआ कैसे, लेकिन आपको करना कैसे बड़ी वैल्यू को जो थ्री बाई थ्री है तो इस तरह से ही करना है, ठीक है। अभी क्या करना पड़ता है अपने को, को फैक्टर ऑफ मैट्रिक्स को निकालना है। को फैक्टर ऑफ मैट्रिक्स, ध्यान से देखो, cofactor of matrix equal to क्या करता हूं मैं यहाँ पे इलेवन की वैल्यू सिक्सटीन, ट्वेल्व की वैल्यू सेवन, फाइव, यहाँ पे कितना आ जाएगा minus fourteen, minus five, minus one, six, minus three, three. अब क्या करना रहता है, एडजॉइंट ऑफ ए निकालने के लिए क्या करना है मेरे को, ए आई जे, और ए आई जे क्या है मेरा कोफैक्टर ऑफ मैट्रिक्स जो है, इसी को ए आई जे मान रहा हूं मैं, और टी मतलब ये मेरा क्या है ए आई जे मैंने इसको माना हुआ है, ठीक है। अभी एडजॉइंट ऑफ ए मतलब क्या है यहाँ पे कि भाई जो ए आई जे है उसको करना क्या है, ट्रांसपोज करना है। और ट्रांसपोज के लिए कंडीशन क्या थी कि जो मेरा डायगोनल है वो डायगोनल सेम रहना चाहिए। तो डायगोनल देखो क्या रहेगा यहाँ पे, डायगोनल सेम लिखता हूँ मैं सिक्सटीन माइनस फाइव और ये हो गया थ्री। उसके बाद क्या इसको इसकी जगह पे चेंज करना है, यहाँ पे कितना आ जाएगा सेवन, यहाँ पे कितना होगा माइनस फोर। इसको इसकी जगह पे चेंज करना है तो फाइव और यहाँ पे कितना आ जाएगा सिक्स। इसको इसकी जगह पे चेंज करना माइनस वन माइनस थ्री। यही मेरा आंसर किससे आना चाहिए, शॉर्टकट मेथड से भी एडजॉइंट ऑफ ए आना चाहिए। देखते हैं पहला रो में कितना है सिक्सटीन माइनस फोर्टीन और सिक्स, यहाँ पे देख लेते हैं कितना है सिक्सटीन माइनस फोर्टीन, यहाँ पे देखो सिक्सटीन माइनस फोर्टीन और सिक्स, यहाँ पे मेरा सेम है, इसके अंदर भी मेरा सिक्सटीन माइनस फोर्टीन सिक्स। दूसरे में क्या है सेवन माइनस फाइव माइनस थ्री, इसमें भी क्या है seven minus five minus three. Third यहाँ पे रो पे देखते हैं फाइव माइनस वन थ्री, यहाँ पे भी क्या है फाइव माइनस वन थ्री। तो ये मेरा जो शॉर्टकट मेथड है, इसका मतलब ये भी मेरा राइट आंसर है। समझ में आया? शॉर्टकट मेथड से करेंगे कैसे, सेम चीजें जो मैं आपको बताया, एक बार फिर से आप रिपीट देखिए वो करना कैसे है, ठीक है। नहीं समझेगा तो मुझे कमेंट में बताइए, मैं क्या और अच्छे से उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। लेकिन यही मेथड है भाई, शॉर्टकट मेथड से आप आंसर को खुद को टैली कर सकते हो। अब एडजॉइंट ऑफ ए आपने निकाल लिया, तो मेरे पास फॉर्मूला पड़ा है, कौन सा फॉर्मूला, फॉर्मूला क्या है मेरे पास कि A inverse equal to one upon determinant of A into adjoint of A. क्या है मेरा adjoint of A, adjoint of A ये रख दोगे, वन अपॉन डिटर्मिनेंट जो आपने निकाला था डिटर्मिनेंट का आंसर क्या निकाले थे माइनस एटीन से इसको डिवाइड कर दोगे इस वाले। अब बोलेंगे सर आपने तो मैट्रिक्स में बताया डिवाइड नहीं होता, मैट्रिक्स का मैट्रिक्स से डिवाइड नहीं होता भाई, नंबर से हो सकता है, ठीक है। तो ये मेरा ए इनवर्स निकल जाएगा। तो इस तरह से मेरे को थ्री बाई थ्री के मैट्रिक्स को जब भी आपको ए इनवर्स निकालना है तो हमको इस तरह से एडजॉइंट मेथड से भी निकाल सकते हैं, और एडजॉइंट मेथड से निकालने के लिए हमको माइनर कोफैक्टर निकालना पड़ेगा, माइनर कोफैक्टर के बाद हमको ट्रांसपोज निकालना पड़ेगा, ट्रांसपोज के बाद ही हमारा ए इनवर्स निकल सकता है by the help of the adjoint method, ठीक है। तो ये मेरा एडजॉइंट मेथड से हुआ। अब हम लोग देखेंगे रो ट्रांसफॉर्मेशन मेथड से किस तरह से किया जाता है, ठीक है। जो हम लोग ये डिटरमिनेंट का जो हमारा यहाँ पे दिया हुआ था, जो हमारा मैट्रिक्स दिया हुआ था, इस मैट्रिक्स को हम लोग रो ट्रांसफॉर्मेशन मेथड से निकाल के चेक करेंगे कि क्या इसका आंसर भी इस तरह से ही आता है। अब यहाँ पे जो हम लोग निकालेंगे इनवर्स, तो ये आंसर नहीं आएगा क्योंकि ये हम लोग ने एडजॉइंट ऑफ निकाला है। तो इसको अगर हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो आपका एडजॉइंट ऑफ ए आपने निकाला हुआ था, तो एडजॉइंट ऑफ ए का मैं यहाँ पे ए इनवर्स अगर निकालता हूँ तो ए इनवर्स इक्वल टू यहाँ पे क्या हो जाएगा one upon determinant of A, तो सिक्सटीन अपॉन क्या हो जाएगा एटीन। अब एटीन क्या है मेरा माइनस में ना, माइनस एटीन, यहाँ पे कितना आ जाएगा minus fourteen upon minus eighteen, यहाँ पे कितना आएगा सिक्स अपॉन माइनस एटीन, यहाँ पे सेवन अपॉन माइनस एटीन, यहाँ पे minus five upon minus eighteen, यहाँ पे minus three upon minus eighteen, यहाँ पे कितना है five upon minus eighteen, minus one upon minus eighteen, यहाँ पे कितना आएगा थ्री अपॉन माइनस एटीन। तो आपका जो आंसर आएगा कट पिट होने के बाद ना इसके अंदर आंसर आना चाहिए, ठीक है। तो अब इसको करना कैसे, रो ट्रांसफॉर्मेशन मेथड से। रो ही इंपॉर्टेंट है, कॉलम नहीं करेंगे तो भी चलेगा, रो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब करना क्या रहता है, जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए तो सॉल्यूशन, तो आपका आंसर यही आना चाहिए, ठीक है। तो अभी देखो ए इक्वल टू, मैं फिर से लिखता हूँ क्वेश्चन को, one two minus one minus two minus one three, यहाँ पे कितना है minus four minus five minus one. ध्यान से देखो हाँ क्वेश्चन में, सबसे पहले ना अपने इस मेथड को, ये जो हमारा मेथड है ये ये मेथड ना हमेशा इस फॉर्मूले पे चलता है, ये मेथड पे चलता है। ये है क्या एक्चुअली में देखते हैं यहाँ पे, ये जो है इस तरह पे चलता है, मतलब यहाँ पे जो एलिमेंट्स है इसको मैं हमेशा कंसिडर करूंगा ए इलेवन, ये जो एलिमेंट्स है ये ए ट्वेंटी वन, ये एलिमेंट्स है जो ए ट्वेंटी थ्री, ये एलिमेंट जो है ये ए थर्टी टू, ये एलिमेंट जो है ए ट्वेंटी टू, यहाँ का जो एलिमेंट्स आएगा ए ट्वेंटी थ्री, यहाँ का एलिमेंट जो रहेगा ए थर्टीन, यहाँ का एलिमेंट जो रहेगा ए ट्वेल्व, यहाँ का एलिमेंट जो रहेगा ए थर्टी थ्री। अब ये है क्या, ध्यान से देखो ये है क्या, ये वाला एलिमेंट से हमेशा इस वाले एलिमेंट्स को आपको हमेशा इस वाले एलिमेंट को क्या बनाना है, जीरो बनाना है। ध्यान से देखो क्या बोल रहा हूँ, यही वाले एलिमेंट से इस वाले एलिमेंट को जीरो बनाना है, लेकिन बाय डिफॉल्ट स्टार्ट में हमेशा इस वाले एलिमेंट को हमेशा वन ही रखना है, आपको वन लाना ही है, तभी ये वाले प्रोसीजर फॉलो कर सकते हैं। उसके बाद बाय डिफॉल्ट इस वाले एलिमेंट्स को आपको वन बनाना है। क्या बनाना है, वन बनाना है। ये तीनों खत्म होने के बाद, ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये करेंगे तो जो आप एलिमेंट को चेंज कर चुके हो, जिसको आपने जीरो वन बना लिया, वो कभी भी चेंज नहीं होगा। बाकी अपने मेथड से करोगे तो होगा वो भी, लेकिन उसको बहुत सोचना पड़ेगा कहीं ये चेंज ना हो जाए, कहीं ये चेंज ना हो जाए। ठीक है, इसको आपने वन बनाया, उसके बाद क्या करेंगे आप, इससे आपको इसको जीरो बनाना है आपको, ध्यान दो। फिर इस वाले एलिमेंट्स को बाय डिफॉल्ट आपको क्या बनाना है, वन बनाना है। इसको क्या बनाना है आपको, वन बनाना है। ध्यान दो, इसको भी क्या बनाना है, वन बनाना है। उसके बाद इस वाले एलिमेंट से जो ए थर्टी थ्री है, इस वाले एलिमेंट को जीरो बनाना है, इस वाले एलिमेंट को भी जीरो बनाना है। ठीक है, अब ये जो लास्ट में एलिमेंट है, इस वाले एलिमेंट जो आपने वन बनाया था, इस वाले एलिमेंट से एकदम लास्ट में जीरो बनाना है। अब दिमाग में क्या आता है, सर इससे इसको जीरो बना ले तो वही टाइम पे इसको भी जीरो बना सकते ना, नहीं बना सकते। क्यों? क्योंकि वही टाइम पे अगर इसको जीरो बनाएंगे तो ये जो वन बनाए थे आपने, ये इंटरचेंज होते रहेगा, ये चेंज हो जाएगा। प्रॉब्लम यही है इसमें। तो केस होगा कैसे, देखो कैसा करेंगे। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट क्या है, वन ही है। अब क्वेश्चन में अगर वन नहीं दिया आपको तो वन लाना है। कभी भी ट्राई करो स्टार्ट में खुद के नंबर से उसको डिवाइड मत करो। रीजन क्या है, खुद के नंबर से अगर आप डिवाइड करते हो स्टार्ट में तो सब आंसर फ्रैक्शन में आएगा, और फ्रैक्शन में अगर आता है तो प्रॉब्लम आगे बढ़ेगी, आप सॉल्व करने में कॉम्प्लेक्स होने वाला क्वेश्चन बहुत मुश्किल होता जाता है। तो ये करना कैसे आपको, एक फॉर्मूला मेरे पास A into A inverse equal to I, ये याद करके रख लो, ये हमेशा काम आएगा आपको जब भी मैट्रिक्स सॉल्व करोगे। ये फॉर्मूला है। अब ए की वैल्यू क्या है मेरे पास, यहाँ पे ए की वैल्यू है क्या यहाँ पे, one two minus one minus two minus one three minus four minus five minus one, उसके बाद क्या है, इंटू ए इनवर्स लिखूंगा इक्वल टू आई। मतलब क्या लिखा था मैंने स्टार्ट में, जरा देखो, आई का मतलब मैंने कुछ बताया था, I that is called identity matrix. अब आइडेंटिटी मैट्रिक्स थ्री बाई थ्री के हिसाब से जैसा भी है उसमें यहाँ पे आपको लिखना है zero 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 zero. यहाँ पे क्या है, जो मेरा डायगोनल एलिमेंट्स है वन, बाकी नॉन डायगोनल एलिमेंट्स को जीरो बनाना है। क्यों थ्री बाई थ्री ले रहे, क्योंकि क्वेश्चन में थ्री बाई थ्री दिया, अगर टू बाई टू होता तो यहाँ पे मैं टू बाई टू लेता। समझ में आया? अब ये जो है, ये जो है इसको ऐसा बनाना है आपको, मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स जो यहाँ पे दिख रहा है इसको ये वाले एलिमेंट्स को बनाना है, और इसका एलिमेंट कुछ भी आ सकता है, जो भी आएगा लास्ट में यही आंसर इधर आना चाहिए। ठीक है, ध्यान दो। अभी करेंगे कैसे, सबसे पहले करेंगे कि वन ऑलरेडी है, यहाँ पे क्या बनाना जीरो, ये जीरो बनेगा किसकी वजह से, ए इलेवन, तो जिसकी वजह से बनेगा वो वाले एलिमेंट को पहले लिखो यहाँ पे, जिसकी वजह से नहीं, सॉरी जिसको बनाना है उसको पहले लिखना है। किसको बनाना है, are to को। कौन सा एलिमेंट्स है, are to, इसको मैं आर वन बोलता हूँ, इसको are to या आर थ्री. ध्यान दो, ये are to को बनाना है तो are to में कितना नंबर है, are to, ये टू है ना, अब ये प्लस है कि माइनस है, प्लस है तो यहाँ माइनस लिखो, माइनस होता है तो प्लस लिखता हूँ मैं, ध्यान दो यहाँ पे प्लस है तो माइनस लिखता हूँ, माइनस होता तो प्लस लिखता हूँ। अब यहाँ कौन सा नंबर है, टू, तो आर वन में टू से मल्टीप्लाई करो, ये चेंज करने का तरीका है, ध्यान दो क्या बोल रहा हूँ। उसके बाद क्या है यहाँ पे मेरा क्या चेंज हो रहा है, सिर्फ आर टू चेंज होगा, आर वन आर थ्री इसमें कहीं पहले चेंज होते हुए लिख रहेगा नहीं, तो आर वन आर थ्री को सेम लिख डालो, minus one sorry one minus one minus two three minus four minus one same लिख दिया हो, into A inverse equal to यहाँ पे भी क्या हो जाएगा zero one zero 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 one, क्योंकि ये चेंज नहीं हो रहा। अब ये पहले लिखने का रीजन क्या है, अगर नहीं लिखोगे तो कंफ्यूजन होगा क्या करना है आगे, ठीक है। अब इसके लिए तो हम लोग ने किया था आर टू देखो two minus two R one, तो ये तो जीरो हो जाएगा। अब प्रॉब्लम इसके लिए हम लोग ने जीरो बना, बाकी आगे कुछ भी एलिमेंट चेंज हो सकता है, हमको मालूम नहीं है। अब देखो यहाँ पे are to कितना मेरा माइनस वन, आपको इसे रफ वर्क यूज करना पड़ेगा, minus two into R one कितना मेरा माइनस टू, तो माइनस वन ये माइनस माइनस हो गया प्लस टू टू जा फोर, तो फोर में से वन गया कितना बचेगा, फोर में से वन जाएगा कितना बचेगा यहाँ पे थ्री बचेगा, यहाँ पे कितना हुआ थ्री, ठीक है। अभी are to कितना यहाँ पे minus five minus five minus two, यहाँ पे कितना होगा माइनस टू, फिर आर वन कितना माइनस फोर, तो माइनस फाइव और ये माइनस माइनस हो गया प्लस फोर टू जा एट, एट में से फाइव गया कितना बचा थ्री, और प्लस माइनस का ध्यान दो कब प्लस बच रहा है कब माइनस बच रहा है। यहाँ पे देखो are to कितना जीरो, तो जीरो यहाँ पे zero minus two into R one कितना वन, तो जीरो माइनस टू कितना आएगा माइनस टू, यहाँ पे कितना हो गया माइनस टू। ये मैं आपके लिए बता रहा हूँ, मैं और अच्छे से जल्दी जल्दी कर सकता हूँ, लेकिन आपको भी ऐसे ही करना है। Are to कितना वन, आर वन कितना जीरो, तो आर वन आर टू कितना था वन माइनस जीरो, तो कितना होगा वन ही आएगा। यहाँ पे जीरो माइनस जीरो कितना आएगा जीरो ही आएगा, ठीक है। अब ये जीरो बन गया, अभी किसको जीरो बनाना है, थर्टी वन को जीरो बनाना है, किसकी वजह से, ए इलेवन, मतलब इसी नंबर की वजह से। तो जिसको पहले बनाना है उसको लिखो, कौन से रो को बनाना है, आर थ्री को, तो आर थ्री लिखा। अब मैंने क्या बोला, प्लस रहेगा तो माइनस, माइनस रहेगा तो प्लस, यहाँ पे क्या माइनस, यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस। किसकी वजह से बनाना है, आर वन के, तो यहाँ लिखा आर वन, यहाँ पे वन था इसलिए वन ही लिखा मैंने, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में जब मैं जाऊंगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा देखो, अब यहाँ पे R one R two change हो रहा है क्या, नहीं, तो सेम लिख डालो one zero minus two three minus four three, यहाँ पे लिख डाला मैं into A inverse equal to यहाँ पे क्या है one minus two zero one zero zero. Next step में जाऊंगा, अभी देखो ये तो चेंज हो गया क्योंकि इसके लिए हम लोग ने खेल खेले थे। अब ये क्या होगा वैल्यू नहीं मालूम हमको। अब यहाँ पे क्या हो गया जीरो हो गया ये। अभी मेरे को ये एलिमेंट्स चेंज करना है, तो ये एलिमेंट्स कितना है R three three, R one कितना है प्लस यहाँ पे कितना आर थ्री कितना है थ्री, तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं three minus sorry plus R one कितना माइनस टू, तो थ्री में से टू जाएगा कितना बचेगा वन, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा भाई वन आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आर थ्री कितना माइनस वन, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा माइनस वन, उसके बाद प्लस आर वन कितना है माइनस फोर, यहाँ पे माइनस फोर तो कितना minus one plus minus minus तो कितना हो जाएगा माइनस फाइव। ये थोड़ा अपने को समझना पड़ेगा, ठीक है। आर थ्री कितना जीरो, आर वन कितना वन, तो जीरो प्लस वन कितना होगा वन, आर थ्री और आर वन कितना zero plus zero zero, one plus zero one, ठीक है, इतना ही आएगा। अभी क्या करना है इसको बाय डिफॉल्ट क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ये चेंज हो गया। अभी किसको ए ट्वेंटी टू को बाय डिफॉल्ट आपको खुद के नंबर से उसको डिवाइड करके उसको वन बनाना है। तो मैं क्या करूंगा, ये कौन सा मेरा are to है ना, तो R two divided by three, R two के एलिमेंट्स को ही मैं किससे करूंगा थ्री से डिवाइड करूंगा। यहाँ पे देखो मेरा क्या चेंज हो जाएगा, are to को जब मैं डिवाइड किया यहाँ पे क्या मेरा बन गया, यहाँ पे ध्यान से देखो वन जीरो, देखो are to मेरा चेंज हो रहा है, ठीक है। तो आर वन आर थ्री तो कुछ भी नहीं हो रहा है, तो मैं सेम लिख डालता हूँ इसको one minus four minus five Into A inverse equal to, उसके बाद क्या हो जाएगा यहाँ पे वन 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 हो गया, उसके बाद जीरो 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 और वन यहाँ पे हो गया। अभी नेक्स्ट स्टेप में जब जाऊंगा तो यहाँ पे क्या हो गया, समझ लो यहाँ पे three divide by three one, three divide by three one, क्योंकि zero divide by any number zero, यहाँ पे minus two divide by three, तो यहाँ पे minus two divide by three, one divide by three हो जाएगा, ये zero divide by three zero, ठीक है। अभी नेक्स्ट स्टेप में जाऊंगा तो किसको चेंज करूंगा मैं, इसको, किसकी वजह से, ए ट्वेंटी टू की वजह से। ए ट्वेंटी टू कौन से रो में है, आर टू में। अब यहाँ पे देखो क्या चेंज होगा मेरा, आर थ्री चेंज होने वाला है, आर थ्री मेरा चेंज होने वाला है, किसकी वजह से, आर थ्री के पास क्या प्लस वन, तो यहाँ पे लिखा आर थ्री के पास माइनस, अब वन है तो वन के पास कुछ भी नहीं, तो are to की वजह से चेंज हो रहा है, तो R three minus R two. बहुत ईजी है भाई, थोड़ा संभलना पड़ेगा अपने को बस। यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में जब जाऊंगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखो R one R two change हो रहा है क्या, नहीं, तो वन जीरो, उसके बाद माइनस टू वन, उसके बाद क्या हो जाएगा minus four one, R three का are to से हो रहा है तो जीरो माइनस जीरो जीरो होगा, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, वन माइनस वन क्या हो जाएगा जीरो, उसके बाद आर थ्री का are to से हो रहा है तो आर थ्री माइनस फाइव और माइनस वन, देखो यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल आएगा, माइनस फाइव कितना है आर थ्री का और आर वन are to कितना है मेरा वन, तो यहाँ पे माइनस फाइव माइनस वन कितना हो जाएगा, माइनस सिक्स हो जाएगा, ठीक है। अभी नेक्स्ट स्टेप में into A inverse equal to, यहाँ पे जब मैं चेंज करूंगा तो कितना होगा, देखो यहाँ पे आर थ्री are to से चेंज हो रहा है ना, तो यहाँ पे मेरा आर थ्री चेंज हो रहा है, जो पहला एलिमेंट है वही चेंज हो रहा है, तो आर टू आर वन तो चेंज नहीं हो रहा है, तो R two R one same लिखूंगा वन जीरो जीरो, यहाँ पे क्या लिखता हूँ वन जीरो जीरो। नेक्स्ट स्टेप में क्या है मेरा minus two upon three one upon three zero, minus two upon three one upon three zero. Next step में क्या आ जाएगा देखते हैं यहाँ पे, अभी क्या है वन, तो R three minus R two है ना, तो one minus one minus R two कितना है माइनस टू अपॉन थ्री है, तो वन ये माइनस माइनस हो जाएगा plus two upon three, cross multiply करूंगा थ्री वन थ्री और थ्री टू कितना होगा फाइव, फाइव अपॉन थ्री हो जाएगा, कितना हो जाएगा ये मेरा फाइव अपॉन थ्री। अब यहाँ से मुश्किल आएगा, फ्रैक्शन आ गया ना तो अब मुश्किल आएगा। उसके बाद क्या देखो R three minus R two, R three कितना जीरो माइनस, तो यहाँ पे क्या जाएगा जीरो माइनस बाय डिफॉल्ट और कितना है वन अपॉन थ्री, तो कितना होगा माइनस वन अपॉन थ्री, ठीक है। अभी यहाँ पे कितना है R three minus R two, तो आर थ्री कितना वन माइनस जीरो वन ही आएगा यहाँ पे, ये हो गया। अभी क्या बनाना है आपको, इसको वन बनाना है, इसको वन बनाने के लिए बाय डिफॉल्ट करना पड़ेगा, कैसे पता चला, यहाँ पे देखो इसको वन बनाने के लिए बाय डिफॉल्ट, तो बाय डिफॉल्ट जब मैं करूंगा तो क्या करूंगा, फिर से वहां पे आर थ्री डिवाइड करना मेरे को, उस नंबर को वन बनाना है, तो आर थ्री को डिवाइड करूंगा माइनस सिक्स से, तभी मेरा वन बनेगा। नेक्स्ट स्टेप में जब मैं जाऊंगा यहाँ पे क्या आ जाएगा one zero minus two one, क्योंकि देखो आर वन आर टू तो चेंज नहीं हो रहा है, minus four one zero divide by any number zero, zero divide by any number zero, minus six divide by minus six हो गया one into A inverse equal to यहाँ पे क्या हो गया one zero zero minus two upon three one upon three zero. Next step में जाऊंगा तो यहाँ पे देखो फाइव अपॉन थ्री, अब यहाँ पे देखो कैसा है, Five upon three divide by minus six, तो क्या हो जाएगा ये लिख कैसे सकते हैं इसको हम लोग, five upon three divide by minus six, तो फाइव अपॉन थ्री मल्टीप्लाई ये क्या हो जाएगा, इसका ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर, इस तरह से चेंज होता है, मतलब डिनोमिनेटर का नॉमिनेटर, नॉमिनेटर का डिनोमिनेटर। तो वन अपॉन माइनस सिक्स कितना हो जाएगा, five upon minus eighteen, five upon कितना हो गया, माइनस एटीन हो गया। अभी नेक्स्ट स्टेप में जब जाऊंगा तो यहाँ पे क्या हो गया, आर थ्री, ये minus one upon three upon minus six, ये माइनस माइनस प्लस और थ्री थ्री जा एटीन, तो कितना हो जाएगा मेरा वन अपॉन कितना हो जाएगा, एटीन हो जाएगा। ये भी यहाँ पे कितना है वन अपॉन माइनस सिक्स, तो ये क्या हो जाएगा वन अपॉन माइनस सिक्स हो जाएगा। समझ में आया? अब ये आर थ्री इसकी वजह से इसको चेंज करना है, तो किसको चेंज करना है, are to को। तो are to में है कितना, प्लस है, तो यहाँ पे क्या करूंगा माइनस, किसकी वजह से है, आर थ्री की वजह से, तो R two minus R three करूंगा। नेक्स्ट स्टेप में जब जाऊंगा तो यहाँ पे देखो क्या एलिमेंट्स कैसा कैसा है, are to change हो रहा है तो आर वन आर थ्री तो सेम है ना, R one R three same, तो माइनस फोर यहाँ पे वन। अब देखो R one R three same, तो ये क्या हो जाएगा वन माइनस वन जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो R two minus R one, तो ये मेरा चेंज हो चुका है, तो ये नो चेंज होगा, ये नो चेंजेस, जो चेंज हो गया वो नो चेंजेस होगा। Into A inverse equal to, ये लेफ्ट साइड में सिर्फ होगा, राइट साइड में चेंज होगा बाबा, ठीक है। यहाँ पे क्या था, आर वन और आर थ्री नो चेंजेस है, तो one five upon minus eighteen, यहाँ पे zero one upon eighteen, actually में माइनस नीचे कभी नहीं लिखते, ऊपर ही लिखते हैं, तो माइनस वन अपॉन सिक्स, यहाँ पे जीरो। अभी नेक्स्ट स्टेप देखते हैं R two minus R three, क्या बोल रहे हैं यहाँ पे R two minus R three, तो are to कितना है माइनस टू अपॉन थ्री और माइनस कितना है फाइव अपॉन माइनस एटीन, तो ये माइनस माइनस हो गया प्लस। अब यहाँ पे एटीन है, यहाँ पे एटीन नहीं है, तो इसको सिक्स से मल्टीप्लाई किया और सिक्स से डिवाइड किया ताकि एटीन बना लो, तो minus twelve divide by eighteen और plus five divide by eighteen. इधर इसको इधर सॉल्व करता हूँ, are to कितना मेरा यहाँ पे one upon three minus R three कितना वन अपॉन एटीन। अब यहाँ पे एटीन नहीं है तो सिक्स से डिवाइड, सिक्स से मल्टीप्लाई कितना हो गया six divide by eighteen minus one divide by eighteen. ये क्यों कर रहा हूँ मैं, नीचे सेम करने के लिए, तो एटीन सेम हो गया, सिक्स माइनस वन कितना हो गया फाइव डिवाइडेड बाय एटीन, कितना गया यहाँ पे फाइव डिवाइड बाय एटीन आ गया। अभी नेक्स्ट स्टेप में जब मैं ट्राई करूंगा तो यहाँ पे कितना होगा फाइव डिवाइड बाय एटीन के बाद यहाँ पे सेम चीज है जीरो माइनस, तो यहाँ देखो माइनस पहले से ऑलरेडी है, तो यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, जीरो में से क्या आ जाएगा वन अपॉन सिक्स आ जाएगा, ठीक है। अब ये जीरो हुआ, अभी किसको बनाना है, इसको बनाना है अपने को, तो किसको बनाना है मेरे को, आर वन को। तो आर वन के पास क्या है माइनस है, तो क्या जाएगा यहाँ पे प्लस। अब कितना नंबर है फोर, किसकी वजह से बनाना है आर थ्री के, कैसे मालूम सर, यहाँ पे लिखा हुआ देखो ए थर्टी थ्री की वजह से ए थर्टीन को आपको जीरो बनाना है, ठीक है। ये थोड़ा सा प्रोसेस बड़ा है लेकिन बहुत संभल के करना पड़ता है। चार मार्क्स के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं इसके, फोर मार्क्स के, और एक भी गलती तो आपके मार्क्स हंड्रेड परसेंट यहाँ पे जीरो मिलते हैं, तो थोड़ा संभल के करना रहता है इस तरह के क्वेश्चन को। अभी नेक्स्ट स्टेप में जब जाऊंगा तो देखो क्या करना है, आर वन चेंज होगा तो are to are three में नो डिस्टर्बेंस, सेम लिखना आपको जीरो वन वन जीरो। यहाँ पे देखो जो आपने चेंज कर दिया वो चेंज तो कभी होने वाला नहीं, क्यों, क्योंकि देखो आर वन यहाँ पे देखो आर वन आर थ्री से कोई चेंजेस है क्या, आर वन जैसे आपने माइनस टू रखा तो यहाँ पे प्लस फोर इंटू जीरो, तो जीरो तो यहाँ पे कितना माइनस टू ही आएगा, और ये क्या हो गया मेरा ऑटोमेटिक जीरो हो जाएगा। ऑटोमेटिक जीरो कैसे, क्योंकि इसी को चेंज करने के लिए तो हम लोग ने बनाए थे। तो ए इनवर्स इक्वल टू यहाँ पे आर वन चेंज हो रहा है तो R two R three same रहेगा, three upon eighteen same, minus five upon eighteen, minus ऊपर लिख देता हूँ one upon eighteen, five upon eighteen, one upon six, minus one upon six. अब ऊपर देखते क्या चेंजेस आएगा। यहाँ पे देखता हूँ आर वन प्लस, यहाँ पे देखो आर वन कितना है मेरा one plus four into five upon eighteen, ये माइनस का प्लस माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो वन माइनस कितना हो जाएगा ट्वेंटी डिवाइड बाई एटीन। अब यहाँ एटीन ऊपर नीचे नहीं है तो एटीन का मल्टीप्लाई एटीन का डिवाइड, तो कितना होगा एटीन माइनस कितना हो गया ये eighteen minus twenty divide by eighteen, कितना आ गया माइनस टू अपॉन एटीन, कितना आ गया ये minus two upon eighteen, minus two upon eighteen हो गया, ठीक है। अभी नेक्स्ट स्टेप में देखते हो यहाँ पे, अब देखो जल्दी जल्दी मैं करने की ट्राई करूँ, अब यहाँ पे हो सकता है गलती भी हो जाए तो थोड़ा संभल के भी करना अपने को। तो आर वन देखो कितना है यहाँ पे जीरो प्लस फोर, अब देखो जीरो प्लस फोर तो यहाँ पे कितना हो जाएगा फोर अपॉन एटीन हो जाएगा, कितना हो जाएगा यहाँ पे फोर अपॉन एटीन। अब यहाँ पे देखो आर वन फिर से कितना जीरो, तो जीरो प्लस फोर तो यहाँ पे कितना रहेगा माइनस फोर अपॉन सिक्स, क्योंकि जीरो ना भाई, तो कितना रहेगा माइनस फोर अपॉन सिक्स। अब किसको जीरो बनाना है इसको, लेकिन ये किसकी वजह से बनेगा, ये बनेगा आपके ए ट्वेंटी टू मतलब are to की वजह से, तो are to की वजह से बनेगा, तो मेरे को जिसको बनाना पड़ेगा वो लिखना, तो आर वन लिखना पड़ेगा, तो आर वन माइनस है तो प्लस टू are to की वजह से बनेगा। ध्यान से देखो यहाँ पे, अभी नेक्स्ट स्टेप में जब जाऊंगा तो क्या हो जाएगा मेरा वन जीरो जीरो, यहाँ पे देखो ये तो जीरो ही हो जाएगा, ये भी वन जीरो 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 वन। ध्यान से देखो, अब ये देखो ना तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स दिख रहा है आपको, ए इनवर्स इक्वल टू। अब यही मेरा फाइनल स्टेप है, यही पे मेरा आंसर आना चाहिए। क्या चेंज हो रहा है आर वन, तो are to are three को सेम रख दो, three upon eighteen, five upon eighteen, one upon eighteen, one upon six, minus one upon six. Next step में करूंगा तो क्या होगा, आर वन देखो यहाँ पे, इसको मैं लिख रहा हूँ थोड़ा सा, यहाँ पे कितना है R one plus two R two, तो आर वन कितना minus two upon eighteen plus two into R two कितना मेरा थ्री अपॉन एटीन। थोड़ा सा ध्यान से देखो, हाँ अभी कितना है माइनस टू अपॉन एटीन और थ्री टू जा सिक्स अपॉन एटीन, दोनों जगह सेम है, तो सिक्स में टू जाएगा कितना बचेगा फोर, तो कितना होगा यहाँ पे फोर अपॉन एटीन आ जाएगा, कितना आ जाएगा यहाँ पे फोर अपॉन एटीन। अभी इसकी जगह पे करूंगा तो ये कैसे होगा, आर वन कितना है मेरा, देखो यहाँ पे आर वन है कितना फिलहाल फोर अपॉन एटीन है, फोर अपॉन एटीन ऑलरेडी है, फिर plus two into R two कितना है फाइव अपॉन एटीन, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा फाइव टू जा टेन और four upon eighteen plus five two जा टेन, टेन अपॉन एटीन, तो यहाँ पे देखो टेन और फोर कितना होगा फोर्टीन, फोर्टीन अपॉन एटीन। क्यों कर रहा हूँ क्योंकि बेस सेम है नीचे, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा मेरा फोर्टीन अपॉन एटीन, ठीक है। अभी नेक्स्ट स्टेप में जब जाऊंगा तो आर वन कितना मेरा माइनस फोर अपॉन सिक्स, उसके बाद plus two into R two कितना मेरा, आर टू कितना वन अपॉन सिक्स, तो कितना minus four upon six plus two upon six, तो सिक्स सेम है तो कितना जाएगा माइनस टू अपॉन सिक्स। इसको मैं सॉल्व करूंगा तो ये मेरा कैंसिल होगा, लेकिन अभी मैं कैंसिल नहीं करूंगा, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में अब इसको मैं कैंसिल करता हूँ, इसकी जगह क्या लिखूंगा आई, आई इंटू यहाँ पे लिख रहा हूँ देखो I into A inverse equal to, यहाँ पे मैं कैंसिल करूंगा फोर अपॉन एटीन पर, तो यहाँ पे कैसा हो जाएगा टू टू जा फोर, टू नाइन जा एटीन, राइट है। उसके बाद टू सेवन जा फोर्टीन, टू नाइन जा एटीन, यहाँ पे टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्स जा एटीन, यहाँ पे कुछ नहीं कैंसिल होगा, यहाँ पे भी कुछ नहीं होगा, यहाँ पे भी, तो जो जो कैंसिल हो वो लिख डालते हैं अभी। यहाँ पे कितना हो गया ये टू अपॉन नाइन, राइट है। उसके बाद क्या है यहाँ पे सेवन अपॉन नाइन, उसके बाद यहाँ पे क्या है माइनस टू अपॉन थ्री, उसके बाद यहाँ पे क्या है वन अपॉन सिक्स, उसके बाद यहाँ पे क्या है फाइव अपॉन एटीन, यहाँ पे क्या है वन अपॉन सिक्स सेम, यहाँ पे भी माइनस फाइव अपॉन एटीन भी सेम, वन अपॉन एटीन भी सेम, माइनस वन अपॉन सिक्स भी सेम। तो यहाँ पे आई, आई मतलब क्या वन, तो ये वन कैंसिल होकर सिर्फ क्या बचेगा A inverse equal to two upon nine, one upon six, minus five upon eighteen, seven upon nine, five upon eighteen, one upon eighteen, minus two upon three, one upon six, minus one upon six. अब यही आंसर आपका प्रीवियस भी बचा होना चाहिए, ठीक है। तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो इतना ही आना चाहिए, ठीक है। मतलब कुछ ना कुछ अपना मिस्टेक्स हुआ है, चेक करेंगे हम लोग कहाँ मिस्टेक्स हो रहा है। उसके बाद सेवन अपॉन एटीन, यहाँ पे सेवन अपॉन एटीन में भी कुछ मिस्टेक्स है, वो भी देखेंगे कहाँ मिस्टेक्स हो रहा है। माइनस फाइव अपॉन एटीन, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये भी सही है। ये थ्री अपॉन सिक्सटीन, ये भी सही है। Three upon eighteen, sorry three upon eighteen मतलब थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्स जा एटीन, यहाँ पे फाइव अपॉन एटीन ये भी सही है माइनस फाइव में, यहाँ पे माइनस माइनस कैंसिल हो गया, वन अपॉन एटीन ये भी सही है, थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्स जा एटीन ये भी सही है। तो मिस्टेक कहाँ पे है, मिस्टेक जो है वो पहले रिजॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे मिस्टेक हमारा ये इसमें मिस्टेक है, इसमें मिस्टेक नहीं है। उसके बाद यहाँ कहाँ पे मिस्टेक है, इसमें ये सही है, ये सही है, और यहाँ पे भी मिस्टेक है, ठीक है। दो जगह मिस्टेक पकड़ी गई अपनी। सेवन अपॉन एटीन यहाँ पे भी मिस्टेक है, फाइव अपॉन एटीन ये सही है, यहाँ ये भी सही है, उसके बाद ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है। मतलब ये तीन मिस्टेक्स है। अब तीन मिस्टेक्स में गड़बड़ कहाँ हो वो हमको चेक करना पड़ेगा। देखिए अपनी गलती कहाँ हुई थी वो मेरे को यहाँ पे पकड़ में आ गया है। यहाँ पे ध्यान से देखिए R two minus R three जब हम लोग ने किए थे ना, आर टू कितना था माइनस टू अपॉन थ्री था, यहाँ पे देखो यहाँ पे माइनस टू अपॉन थ्री, और आर थ्री कितना था फाइव अपॉन एटीन, तो वो माइनस माइनस प्लस हो गया था माइनस फाइव अपॉन एटीन। अब मैंने क्या किया था कि एटीन को सिक्स मल्टीप्लाई सिक्स से डिवाइड, ये अलग पैरामीटर्स था। यहाँ पे क्या होता माइनस ट्वेल्व अपॉन एटीन, यहाँ पे फाइव अपॉन एटीन। अब देखो नेक्स्ट स्टेप जब मैंने किया था ना माइनस ट्वेल्व प्लस फाइव की जगह मैंने क्या ले लिया था फिफ्टीन ले लिया। प्रॉब्लम क्या हुआ यहाँ पे फाइव की जगह क्या ले लिया फिफ्टीन। अब इसकी वजह से यहाँ पे गड़बड़ हुआ। अगर फाइव की जगह मैं फिफ्टीन लूंगा तो भाई ऑब्वियसली यहाँ पे थ्री आएगा, लेकिन होना कितना चाहिए था फाइव। अब माइनस ट्वेल्व में से फाइव जब जाएगा तो इसकी जगह बचेगा क्या एक्चुअली में माइनस सेवन अपॉन एटीन होना चाहिए। अब इसकी वजह से हंड्रेड परसेंट वो दो चीजें गड़बड़ हुई है। देखते हैं अगले स्टेप में क्या है, ये यहाँ पे कितना है माइनस सेवन अपॉन एटीन, ठीक है। और क्या देखते हैं यहाँ पे माइनस सेवन अपॉन एटीन, जहां जहाँ पे डिस्ट्रक्शन आएगा वो चीजें देखना आपको। आर थ्री, अब यहाँ पे देखो R one plus R two, यहाँ पे थोड़ा सा इसको रब करता हूँ ताकि समझ में आए। देखिए यहाँ पे अभी मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे माइनस सेवन अपॉन एटीन, यहाँ R one plus R two, मतलब यहाँ पे भी क्या होना चाहिए माइनस सेवन अपॉन एटीन ही होना चाहिए, तभी तो ये चेंजेस होगा कुछ ना कुछ। देखिए हम लोग की गलती कहाँ कहाँ हुई थी वो हम लोग देखते पहले। एक्चुअली में देखिए टू अपॉन सिक्स जो है इसको जब मैं कैंसिल करूंगा तो टू वन टू सिक्स होगा ना, मैं भी यहाँ पे क्या लेगा टू अपॉन थ्री, मतलब यहाँ पे क्या आएगा वन अपॉन थ्री आएगा। पहली गलती हमारी ये हुई थी, तो हमारी सिली मिस्टेक है, लेकिन ये सिली मिस्टेक में हमारा यहाँ पे करेक्शन हुआ। ये दो गलती हुई थी, वन अपॉन थ्री आना चाहिए, वन अपॉन थ्री आ गया, राइट। ये दो गलती में से सेवन अपॉन एटीन जो है माइनस सेवन अपॉन एटीन है। अब ये मैंने बाय डिफॉल्ट फिर से गलती की थी, गलती हो कैसे रही है देखो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो रहा था एक्चुअली मेरा आर वन कितना है मेरा माइनस टू अपॉन एटीन है, राइट। इसके बाद plus two into R two कितना मिल गया अभी मेरे को माइनस सेवन अपॉन एटीन, तो minus two upon eighteen minus seven two plus minus minus seven two the fourteen upon eighteen और फोर्टीन टू कितना हो गया माइनस सिक्सटीन अपॉन एटीन। नीचे आंसर कितना मिल रहा है माइनस सिक्सटीन अपॉन एटीन। यहाँ पे भी मेरा आंसर जो मिल गया वो इसकी जगह पे क्या हो जाएगा माइनस सिक्सटीन अपॉन एटीन। इसको मैं कट करता हूँ डायरेक्ट, इसकी जगह पे आंसर क्या लिखता हूँ मैं देखो यहाँ पे क्या मेरे को आंसर मिल जाएगा। यहाँ पे मेरा नॉर्मल आंसर क्या क्या आता है यहाँ पे देखिए यहाँ पे I into A inverse equal to क्या रहेगा मेरा आंसर यहाँ पे, ये सेम मेरा माइनस सेवन अपॉन एटीन, राइट। उसके बाद minus five upon eighteen, right, one upon eighteen, यहाँ पे भी five upon eighteen, right, one upon six भी as it is, one upon six भी एज इट इज. यहाँ पे कैंसिल होने के बाद माइनस वन अपॉन थ्री आना चाहिए था, बाय मिस्टेक मैंने कितना लिखा था माइनस टू अपॉन थ्री, इसलिए ये आंसर मैच नहीं हुआ, ठीक है। अभी ये भी आंसर मेरा मैच हुआ था, यहाँ पे कितना आ गया मेरा सेवन अपॉन नाइन, इसमें ये कैंसिल आउट नहीं किया है मैंने यहाँ पे। आप कैंसिल करोगे ना तो देखो सेवन टू जा कितना आ जाएगा मेरा सेवन टू जा फोर्टीन, टू सेवन जा फोर्टीन, टू नाइन जा एटीन, टू सेवन जा फोर्टीन, टू नाइन जा एटीन, तो ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया। यहाँ पे सिक्सटीन अपॉन एटीन कैसे नहीं आ रहा था, प्रॉब्लम ये हो रहा था मैं क्या कर रहा था यहाँ पे आर वन की वैल्यू यहाँ से ले रहा था जो मैंने ऑलरेडी गलत किया हुआ था, और are to जो मैंने सही करके बोलता वो वैल्यू फिर माइनस टेन अपॉन एटीन आ रहा था, प्रॉब्लम ये हो रहा था। लेकिन आर वन की वैल्यू आपको जो सॉल्व नहीं किया वो लेना है और are to का ये लेना है। तो देखो इस तरह से मैंने सॉल्व किया तो क्या मिल गया मेरे को माइनस सिक्सटीन अपॉन एटीन, यहाँ पे माइनस सिक्सटीन अपॉन एटीन, ये जाके मेरा आंसर सॉल्व हुआ अभी A inverse equal to minus sixteen upon eighteen minus seven upon eighteen minus five upon eighteen seven upon nine five upon eighteen one upon eighteen minus one upon three one upon six minus one upon six, ये मेरा जाके फाइनल आंसर आप जाके मिला। ये मेथड कौन सा मेरा रो ट्रांसफॉर्मेशन मेथड। बोलेंगे सर आपसे इतनी गलती हुई तो हम लोग का भी कुछ भी नहीं किए, ऐसा जरूरी नहीं है, ये मेरा जल्दी जल्दी की वजह से गलती और सेम मिस्टेक एग्जाम में भी हम वही करते जल्दी नहीं।
थोड़ा सा ये अपने को समझना। और ये देखो कैसा पूरा गंदगी यहाँ पे होती है। लास्ट में क्या करना है, आपको यहाँ यूज नहीं करना, आपको फ्यूचर अपडेट के लिए यूज करने के लिए देते हैं, आपको वहाँ पे यूज करना है, ठीक है। मैं आपको समझाने के लिए कर रहा था, फिर भी देखो गलती हो रही है। ये आपको समझना है कि करना कैसे है, ठीक है। अब दो पॉइंट्स हमारे बचे हुए हैं, मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट ये तो देखो, दो ट्रांसफॉर्मेशन मेथड भी मैंने आपको बता दिया किस तरह से करना है, एडजॉइंट मेथड से भी मैंने आपको बता दिया ए इनवर्स निकालना कैसे, ठीक है।
अब हमारे पास दो मेन टॉपिक बचा हुआ है इस matrices का। First one is inversion method, that is most important method है ये इन्वर्जन मेथड, ठीक है। ये मेथड आपको ऑलमोस्ट आपका जो हम लोग अभी तक किए हुए हैं वही सब चीज़ों के ऊपर ही डिपेंड है। Second one is a reduction method, ये भी अभी तक जो हम लोग ने ए इनवर्स निकाला हुआ है किसके मेथड से, रो ट्रांसफॉर्मेशन मेथड से जो हम लोग ने निकाले उसी मेथड के ऊपर डिपेंड है। अगर आपको अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स या लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स के बारे में मालूमात हो गई होगी तो रिडक्शन मेथड आप इजी तरीके से सॉल्व कर सकते हो। सबसे बेस्ट क्या है मालूम है, इस दोनों मेथड से हमको x comma y and z की वैल्यू निकालना है। मीन्स क्या, अगर टू बाई टू का मैट्रिक्स है तो सिर्फ एक्स वाई की वैल्यू निकालना है, अगर थ्री बाई थ्री का मैट्रिक्स है तो आपको एक्स वाई जेड तीनों की वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो हम लोग एक एक करके दोनों मेथड्स को देखेंगे। ये दो मेथड कंप्लीट होने के बाद हमारा matrices पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब इन्वर्जन मेथड जो है, इसी मेथड को, ये जो इन्वर्जन मेथड है, इसी मेथड को सीबीएसई के अंदर मैट्रिक्स मेथड के नाम से जाना जाता है। कौन सा मेथड है? मैट्रिक्स मेथड के नाम से जाना जाता है। काम वही करना है, बस उसका नाम अलग है, ठीक है। मैट्रिक्स मेथड के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अभी एक मैं टू बाई टू का मैट्रिक्स का आपको सॉल्व कराऊंगा यहाँ पे, इन्वर्जन मेथड का भी और रिडक्शन मेथड का भी। एक ही क्वेश्चन मैं इन्वर्जन मेथड से निकालूंगा तो भी मेरे को एक्स वाई की वैल्यू जो मिलेगी वही वैल्यू मेरे को रिडक्शन मेथड से भी मिलना चाहिए। तो मैं टू बाई टू का दोनों में कराऊंगा और उसी मेथड में मैं आपको बताऊंगा कि थ्री बाई थ्री का कैसा करना है, और आप वो होमवर्क करेंगे, नहीं होगा तो मुझे कमेंट में बताएंगे, मैं आपको करके इंशाल्लाह जरूर दूंगा, ठीक है। उसको मैं करके आपको जरूर देने वाला हूँ। अभी सबसे पहला इन्वर्जन मेथड का टॉपिक लेता हूँ यहाँ पे, इन्वर्जन मेथड। एक कोई भी एक सिंपल एग्जांपल लेता हूँ मैं, इन्वर्जन मेथड यहाँ पे है। इन्वर्जन मेथड से कोई भी एक एग्जांपल लेता हूँ, for example A equal to determinant. अब यहाँ पे ए इक्वल टू डायरेक्ट नहीं दिया रहेगा, इक्वेशन दिया रहेगा। ये मैं आपको बताना भूल गया, इक्वेशन दिया रहेगा। क्वेश्चन के अंदर कैसा रहेगा, for example x plus two y equal to seven, ऐसा क्वेश्चन दिया रहेगा, और यहाँ पे minus x minus three y equal to nine ऐसा कुछ दिया रहेगा। अब इसके अंदर आप ध्यान देंगे तो इसमें भी एक्स वाई है इक्वेशन में, इस, इसमें भी एक्स वाई इक्वेशन में है। तो आप करना क्या है, सॉल्यूशन पे जब भी आप जाएंगे तो सबसे पहले जो भी इक्वेशन आपका वो इक्वेशन लिखेंगे, x plus two y equal to seven, ये इक्वेशन नंबर वन देंगे आप। उसके बाद जो दूसरा इक्वेशन है उसको आप इक्वेशन नंबर टू देंगे, एक minus x minus three y equal to nine, इसको मैंने इक्वेशन नंबर टू दे दिया। अब करना क्या, ध्यान से देखो इसमें, यहाँ पे करना क्या रहता है, एक फॉर्मूला है इसके अंदर इन्वर्जन मेथड का, ए एक्स इक्वल टू बी। अब यह है क्या, ये सिर्फ डायरेक्ट याद कर लो आप, ए एक्स। अब इसको मैं एक और चीजें बताऊंगा इसमें कि भाई मल्टीप्लाइड बाय मल्टीप्लाइड Multiplied by A inverse on both side, A inverse on both side, दोनों साइड से आपको ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। अभी क्या होगा, A inverse into A into X equal to A inverse into B, दोनों साइड बोला है। अब यहाँ पे ध्यान दो, A inverse into A, A inverse into A equal to होता है, हम लोग ने अभी थोड़ी देर पहले देखे जब रो ट्रांसफॉर्मेशन मेथड सॉल्व कर रहे थे तो A inverse into A equal to I, ये हम लोग ने देखे। तो इसकी जगह पे क्या लिखा जाएगा, I into X equal to A inverse into B, right है। अभी आएगा मेरा आइडेंटिटी मैट्रिक्स, यहाँ पे हम लोग ने थोड़ी देर पहले देखे, देखो यहाँ पे क्या है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स के बारे में हम लोग ने देखे कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स है क्या। यहाँ पे हम लोग देखो थोड़ी देर में आई के बारे में देखे कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स या आइडेंटिटी मैट्रिक्स है क्या। देखो हम लोग ने टाइप टाइप पढ़े थे तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स यहाँ पे यूनिट मैट्रिक्स के बारे में पढ़े थे, इसी यूनिट मैट्रिक्स को क्या बोलते हैं, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो मैं I equal to मतलब क्या है, वन, तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट लिखूंगा I equal to one, तो मेरा क्या हो जाएगा, x equal to A inverse into B, और ये मेरा मेन इक्वेशन होगा, इक्वेशन नंबर फर्स्ट। तो अगर ये सब आप जो बीच में लिखा ना, ये सब ये सब आप नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा, लेकिन आपको मालूमात होना चाहिए कि ये आया कैसे। मेन इक्वेशन फिलहाल हमारा ये है। अब इसी इक्वेशन के अंदर मेरे को ए इनवर्स क्या है और बी क्या है वो देखेंगे। ये जो एक्स है, ये जो एक्स है इसकी जगह पे लिखा जाता है एक्स और वाई। अगर यहाँ पे एक्स वाई जेड होता तो इसकी जगह पे एक्स वाई जेड लिखता, और ये तीन कब होगा, जब इक्वेशन आपका एक्स वाई जेड दिया रहेगा ना तो आपका थ्री बाई थ्री का मैट्रिक्स बनेगा, ये ध्यान में रखना है। वो कैसे पता चलेगा वो भी बताता हूँ, ठीक है। Equal to A inverse into B, B की वैल्यू क्या रहेगी, जो आपके राइट साइड में वैल्यू है ना पूरी, ये राइट साइड में जो वैल्यू रहेगी वो मेरी बी की वैल्यू रहेगी। यहाँ पे बी की वैल्यू भी लिखता हूँ मैं सेवन और नाइन, और इसको मैं इक्वेशन नंबर सेकंड देता हूँ। इसको क्या देता हूँ, इक्वेशन नंबर सेकंड। अगर आप इक्वेशन नंबर फर्स्ट इसको ना देते हुए इसको भी आप देते हो तो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अभी ए इनवर्स निकलेगा कहाँ से, ए इनवर्स मेरा आएगा ए से, और वो ए क्या है, ए ध्यान से देखो यहाँ पे ए है क्या, यहाँ पे ए इक्वल टू क्या होने वाला है, यहाँ पे ए इक्वल टू, ये जो इक्वेशन के अंदर है ना, ये इक्वेशन के अंदर जो मेरा यहाँ पे दिख रहा है आपको एक्स और वाई, तो एक्स का कोफिशिएंट जो रहेगा वो लिखना आपको, एक्स का कोफिशिएंट क्या है वन, यहाँ पे नीचे वाला एक्स का कोफिशिएंट कितना है माइनस वन, यहाँ पे वाई का कोफिशिएंट कितना है टू, यहाँ पे वाई का कोफिशिएंट कितना है माइनस थ्री, यही मेरा ए रहेगा। अब ए से मेरे को क्या निकालना है, ए इनवर्स निकालना है। तो ए इनवर्स आप दो मेथड से निकाल सकते हो, आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, एडजॉइंट मेथड और रो ट्रांसफॉर्मेशन मेथड या फिर column transformation method, that is row is the most important method, ठीक है। तो मैं सबसे इजी तरीका मेरा क्या है, शॉर्टकट मेथड। इसके अंदर आपको शॉर्टकट मेथड से यूज कर सकते हैं, मतलब आपको रो से यूज करने की जरूरत नहीं है, एडजॉइंट से भी निकालने की जरूरत नहीं है। तो इसको शॉर्टकट से पहले क्या निकालूंगा मैं, एडजॉइंट। तो एडजॉइंट ऑफ ए से निकालने से पहले ए इनवर्स निकालना, तो मेरे को निकालना है क्या, डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालना है, because if this matrix is not a non singular matrix, अगर ये मैट्रिक्स नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स नहीं रहेगा, अगर वो सिंगुलर मैट्रिक्स रहेगा तो ए इनवर्स एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, तो इसलिए डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालना आपको जरूरी है। तो पहले इन दोनों का मल्टीप्लाई तो माइनस थ्री, इन दोनों का मल्टीप्लाई तो माइनस बाय डिफॉल्ट और एक माइनस माइनस प्लस, तो कितना हो गया, माइनस वन आ गया, ठीक है। तो ये क्या है, नॉट इक्वल टू जीरो, मतलब यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ इसे शॉर्ट में कि A inverse is an exist, ये आपको समझने के लिए लिखना है इस वाले क्वेश्चन में। लेकिन जहाँ पे ए इनवर्स स्पेशली निकालने बोलेगा वहाँ पे आपको इस तरह से मेथड को फॉलो करते हुए ही चलना है। एडजॉइंट मेथड से अगर निकालने बोलेगा तो वहाँ पे तो आपको पता है फॉर्मूला आपको यूज ही करना है। फॉर्मूला क्या यूज करना था वहाँ पे, A inverse equal to one upon determinant of A into adjoint of A. वहाँ पे क्या मेरा एडजॉइंट ऑफ ए, ये तो फॉर्मूला आपका है एडजॉइंट मेथड से आपको इनवर्स निकालने का, ठीक है। लेकिन अभी इसकी बात करते हैं तो एडजॉइंट ऑफ ए में क्या करना आपको, यहाँ पे सेम चीज याद करो जरा, शॉर्टकट मेथड में क्या था कि जो डायगोनल एलिमेंट्स है उनकी जगह को रिप्लेस करो, मतलब इसकी जगह पे ये लिखना है, इसकी जगह पे ये। तो इसको मैं शॉर्टकट में ऐसे लिखता हूँ यहाँ पे पेंसिल से कि इसकी जगह पे ये करना है आपको और इसकी जगह पे ये करना है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, माइनस थ्री वन की जगह पे हो जाएगा, माइनस थ्री कितना हो जाएगा वन की जगह पे, और माइनस थ्री की जगह पे क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। और ये जो नॉन डायगोनल एलिमेंट्स है ये अपनी जगह पे रखो, बस जहां माइनस है वहां प्लस कर दो, जहां प्लस है वहां माइनस, तो माइनस वन है तो प्लस वन, प्लस टू है तो माइनस टू हो जाएगा। ये मेरा एडजॉइंट ऑफ ए निकल गया, ठीक है। अभी निकालना क्या मेरे को, ए इनवर्स निकालना है, तो A inverse equal to this method use करो अगर मैं, तो one upon determinant of A into adjoint of A, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, A inverse equal to one upon determinant कितना, माइनस वन, और यहाँ पे मेरा एडजॉइंट ऑफ ए कितना, minus three, one, minus two, one. अब थ्री बाई थ्री में अगर करना है तो वहां पे भी मैं आपको शॉर्टकट मेथड ऑलरेडी बता चुका हूँ कि एडजॉइंट मेथड में निकालना कैसे, एडजॉइंट मेथड को आपको कैसे निकालना है। एडजॉइंट अगर आपने निकाल लिया तो डिटरमिनेंट ऑफ ऑलरेडी निकालोगे, डायरेक्ट पुटअप करना आपको, तो वो आपको माइनर कोफैक्टर जो निकालना रहता है ना वो नहीं निकालेंगे तो भी चलेगा इस तरह के क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। तो अभी क्या हो जाएगा, A inverse equal to minus अंदर मल्टीप्लाई करो तो क्या होगा, माइनस थ्री था प्लस थ्री हो जाएगा, प्लस वन था माइनस वन हो जाएगा, माइनस टू था प्लस टू हो जाएगा, प्लस माइनस वन है सॉरी प्लस वन है क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। ये मेरे क्या है, ए इनवर्स निकल गया। इसको मैं इक्वेशन नंबर थ्री देता हूँ। इक्वेशन नंबर थ्री ये किसके अंदर पुट करूंगा, equation number putting equation number first, because यहाँ पे रिक्वायरमेंट क्या अपने को ए इनवर्स का, तो equation three putting in equation first, putting in equation first के अंदर, ठीक है। अभी क्या हो जाएगा मेरा X Y, X Y equal to A inverse की वैल्यू मिल गई है three minus one, two minus one, उसके बाद क्या यहाँ पे सेवन और यहाँ पे कितना नाइन। अब ध्यान दो यहाँ पे मैंने थोड़ी देर पहले देखो आपको बताया था कि भाई दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लीकेशन कैसा करना है, तो आपको ये चेक करना है कि ये कितना है, टू बाई टू का मैट्रिक्स है, मतलब दो रो दो कॉलम, ये कितना है एक रो दो रो, कॉलम कितना है टू इंटू वन। तो ये जो मेथड है, ये मेथड कौन सा है कि इसका कॉलम, इसका कॉलम और इसका रो अगर सेम रहा तो मैट्रिक्स पॉसिबल है, तो दोनों देखो दो दो ही आ रहा है, मतलब इसका मैट्रिक्स का मल्टीप्लीकेशन पॉसिबल है और वो होता है। फिर भी आपको समझने के लिए थोड़ा चेक करते रहना है। नेक्स्ट स्टेप में जो क्या मेरा बनेगा, इसका दो रो बनेगा और एक कॉलम, मतलब मेरा जो आउटपुट आएगा वो ए इलेवन आएगा और ए ट्वेंटी वन आएगा। कैसे? क्योंकि देखो पहला एलिमेंट्स क्या बताया मेरा रो और दूसरा क्या बताया था कॉलम, तो मतलब दो रो बनेगा और एक कॉलम, तो दो रो में क्या रहेगा, पहला रो ए इलेवन से चालू होता है, दूसरा रो ए ट्वेंटी वन, तीसरा रो ए थर्टी वन, इस तरह से ही चालू होता है। तो अपनी नेक्स्ट स्टेप में क्या करूंगा, यहाँ नेक्स्ट स्टेप करता हूँ मैं, ठीक है, थोड़ा ध्यान से देखो।
ए इलेवन है मतलब फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम के एलिमेंट्स। यहाँ पे देखो दो एलिमेंट्स यहाँ पे, दो एलिमेंट्स यहाँ पे, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और ये प्लस नाइन टू जा एटीन, ठीक है। इसका देखो माइनस सेवन और माइनस नाइन। तो अभी नेक्स्ट स्टेप में देखूंगा तो नेक्स्ट स्टेप में क्या मिलेगा वो देखते हैं हम लोग, इसके आंसर में क्या मिलना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा एक्स वाई इक्वल टू, यहाँ पे क्या देखो ट्वेंटी एटीन और ट्वेंटी वन, एटीन एटीन कितना थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स थ्री कितना हो गया थर्टी नाइन। यहाँ पे कितना है सेवन सेवन फोर्टीन और फोर्टीन और टू कितना हो गया सिक्सटीन, माइनस सिक्सटीन, मतलब एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू कितना है थर्टी नाइन और वाई की वैल्यू कितना मिल जाएगी यहाँ पे, वाई की वैल्यू माइनस सिक्सटीन। अब ये करेक्ट है या रॉन्ग है, मतलब ये आपको चेक करना है कि भाई आपने जो आंसर निकाला है वो राइट है या रॉन्ग है इन्वर्जन मेथड से। तो जो आपने फाइंड आउट किया है उसी चीज को आपको जो आपका क्वेश्चन आपका दिया हुआ था इक्वेशन वन या टू उसी के अंदर पुटअप करो, जो आपके लेफ्ट साइड में वैल्यू है पुटअप करने के बाद राइट साइड की जो वैल्यू उससे टैली करना चाहिए, मतलब आंसर सेम होना चाहिए। तो चलिए चेक करके देखते हैं हम लोग। पहले इक्वेशन के अंदर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, मतलब क्या करता हूँ x equal to thirty nine, ये फॉर चेकिंग के लिए कर रहा हूँ, ये एग्जाम में नहीं करेंगे तो भी चलेगा, आपको खुद के सेटिस्फेक्शन के लिए चाहिए। X equal to thirty nine and y equal to minus sixteen, putting in equation one, putting in equation one. यहाँ पे किसके लिए कर रहा हूँ मैं, टेस्टिंग, टेस्टिंग या फिर बोल सकता हूँ इसको मैं चेकिंग के लिए, चेकिंग के लिए कि भाई मेरा आंसर जो आया वो राइट है या रॉन्ग है, ठीक है। तो एक्स इक्वल टू कितना थर्टी नाइन, यहाँ पे कितना हो गया थर्टी नाइन, राइट। अब यहाँ पे प्लस टू था तो टू इंटू कितना यहाँ पे सिक्सटीन, तो माइनस सिक्सटीन है, माइनस सिक्सटीन इक्वल टू कितना है सेवन, तो थर्टी नाइन और यहाँ पे कितना आ गया plus minus minus sixteen two जा क्या हो गया थर्टी टू इक्वल टू सेवन। तो देखो थर्टी नाइन में से थर्टी टू जाएगा कितना आ जाएगा सेवन इक्वल टू सेवन, मतलब आपने जो आंसर निकाला है वो राइट है, क्योंकि सेवन लेफ्ट साइड में भी आ गया और राइट साइड में ऑलरेडी आपका सेवन था। तो यही मेथड से हमको इन्वर्जन मेथड आपका जो है यही है, सेम इसी यूज करना है। अगर थ्री बाई थ्री रहेगा तो थ्री बाई थ्री में क्या करना है, सेम इक्वेशन दिया रहेगा आपको, उसी तरह से यूटिलाइज करके एडजॉइंट ऑफ ए निकालना है, यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन करना है, बस वहां पे फर्क क्या रहेगा थ्री आएगा और यहाँ पे भी जब थ्री होगा तो एक एक एलिमेंट का एक एक एलिमेंट से मल्टीप्लाई होता रहेगा। बहुत ईजी है, लेकिन आप उसको ट्राई कीजिए। मैं एक होमवर्क के बेसिस पे आपको देता हूँ। वो होमवर्क क्या है यहाँ पे कि ए इक्वल टू, या ए तो रहेगा नहीं, x plus two y minus three y equal to seven और यहाँ पे x minus two y plus y equal to minus nine और यहाँ पे x, यहाँ पे माइनस एक्स लिखता हूँ, minus x plus y minus z equal to, यहाँ पे y तो नहीं रहेगा, यहाँ पे भी y यहाँ पे मैंने दो बार लिख दिया है, यहाँ पे कितना हो जाएगा z लिखता हूँ मैं यहाँ पे थ्री जेड, और यहाँ पे भी z लिखता हूँ, यहाँ पे भी z हो जाएगा और यहाँ पे भी z, minus x plus y minus z equal to one. तो ये तीन इक्वेशन है, तो तीन इक्वेशन में आपको करना क्या रहेगा वो भी हिंट के बेसिस पे बता देता हूँ। जब ए की वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ पे देखो one two minus three, one minus two one, minus one one minus one, ये आपका ए की वैल्यू, मतलब ए की वैल्यू अगर मैं निकालूं यहाँ से तो क्या मिल जाएगा यहाँ पे देखो, यहाँ पे वन वन माइनस वन हो जाएगा, यहाँ पे कितना हो जाएगा टू माइनस टू वन, और यहाँ पे कितना हो जाएगा माइनस थ्री वन माइनस वन। तो ये मेरा ए है, तो इससे आपको एडजॉइंट ऑफ ए ऐसा निकालना है। एडजॉइंट ऑफ ए निकालने से पहले डिटरमिनेंट निकालो, क्योंकि डिटरमिनेंट में हमको ए इनवर्स निकालने के लिए डिटरमिनेंट ऑफ ए भी लगेगा, ठीक है। तो उससे आप ये सॉल्व करेंगे तो ऐसे एक्स वाई जेड की वैल्यू मिलेगी। अब ये तीनों वैल्यू को आपको इक्वेशन के अंदर डाल के चेक करने का कि भाई आपने जो आंसर निकाला है वो राइट है या रॉन्ग है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा इन्वर्जन मेथड कंप्लीट हुआ। अब सेकंड मेथड हम लोग देखते हैं इसी क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को रिडक्शन मेथड से। रिडक्शन मेथड से यही क्वेश्चन को देखने क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि वहां पे भी यही मेथड से x की वैल्यू यही आना चाहिए, y की वैल्यू यही आना चाहिए, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है वो लिख लेते हैं वहां पे। अच्छा, इस तरह के क्वेश्चन में जो मैंने स्टार्ट में बता दिया आपको x, y और z की वैल्यू ही फाइंड आउट करना है, तो वो थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन आपका कैसा दिया रहेगा, इक्वेशन में ही दिया रहेगा, साइमल्टेनियसली इक्वेशन ही दिया रहेगा। अब यहाँ पे इन्वर्जन मेथड, अभी यहाँ पे देखो क्वेश्चन में लिखते हैं, यहाँ पे क्या क्वेश्चन था मेरा, x plus two y equal to seven. Question लिखता हूँ यहाँ पे, रिडक्शन मेथड लिखता हूँ, रिडक्शन मेथड, ठीक है। रिडक्शन मेथड तो सीबीएसई बोर्ड में नहीं पूछा जाता है, लेकिन इन्वर्जन मेथड को दूसरे नाम से मैट्रिक्स मेथड के नाम से पूछा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या था मेरा, x plus two y equal to seven, ठीक है। दूसरा क्या इक्वेशन था मेरा, minus x minus three y equal to क्या हो गया, नाइन हो गया। ये मेरा सेम चीज है, मैं इसको इक्वेशन नंबर वन दूंगा और इसको इक्वेशन नंबर टू दूंगा, इक्वेशन नंबर वन और इसको क्या दूंगा, इक्वेशन नंबर टू। अब करना क्या है रिडक्शन मेथड में, देखो रिडक्शन मेथड लिखता हूँ यहाँ पे, हाँ रिडक्शन मेथड, थोड़ा ध्यान दो यहाँ पे, रिडक्शन मेथड भी बहुत ईजी है, थोड़ा सा ध्यान देना आपको। पहले तो आपको A x equal to B ही लिखना है, सेम चीज है जैसा A x equal to B, solution लिखते हैं यहाँ पे, सॉल्यूशन। तो A x equal to B आपको मालूम होना चाहिए कि ए क्या है इसके अंदर, एक्स क्या है, बी क्या है। तो बी आपको मैंने ऑलरेडी जैसे कि बता दिया है कि बी क्या है मेरा, ये राइट साइड का जो पॉइंट है ये मेरा बी है, और ए क्या रहेगा, इसके एलिमेंट जितने भी है, एक्स का कोफिशिएंट, वाई का कोफिशिएंट का पहला रो, एक्स का कोफिशिएंट, वाई का कोफिशिएंट, इसका दूसरा रो, ऐसे तीन भी हो सकता है, चार नहीं होगा, कभी भी चार नहीं होगा, यह ध्यान में रखिएगा। तो अब यहाँ पे क्या है, ए भी मिल जाएगा, एक्स क्या रहेगा इसके अंदर, देखो वेरिएबल कितना है, एक्स वाई है तो ये कैपिटल एक्स की जगह एक्स वाई रहेगा, मतलब इसे कॉलम में आएगा। अगर एक्स वाई जेड है तो कैपिटल एक्स की जगह एक्स वाई जेड है, ऐसा तीन आएगा, ठीक है। अब रिडक्शन मेथड के अंदर करना क्या है, ध्यान से देखो। रिडक्शन मेथड के अंदर ए की वैल्यू लिखते हैं हम लोग, ए की वैल्यू कितना, one minus one two minus three, okay. यहाँ पे सेम चीजें लिखना है। उसके बाद यहाँ पे एक्स की जगह क्या लिखना है, एक्स और वाई इक्वल टू बी की जगह क्या लिखना है, बी सेवन और नाइन, सेम चीज है। इन्वर्जन रिडक्शन मेथड, देखो इन्वर्जन मेथड भी इसी प्रोसेस से चालू हुआ था, यहाँ से भी, बस उसके अंदर फर्क क्या था, मल्टीप्लाई किए थे ए इनवर्स से, तब जाके अलग अलग प्रोसेस बना था, लेकिन स्टार्ट दोनों मेथड में सेम ही प्रोसेस पे कर। अब क्या करना है यहाँ से, दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट. आपको मैंने बताया था, देखिए डायगोनल एलिमेंट्स के बारे में कुछ बताया था। डायगोनल एलिमेंट्स कौन सा रहता है इसके अंदर, डायगोनल एलिमेंट्स मेरा ये रहता है, राइट। अब डायगोनल एलिमेंट्स अगर मैं थ्री बाई थ्री की बात करूँ यहाँ पे, फॉर एग्जांपल एक ऐसा जनरल कुछ लेता हूं मैं, one two three four five six minus one minus two minus one, ऐसा मैंने एक जनरल लिया है। अब मेरे को बताने का कुछ इसमें एक्चुअली मैं इसलिए पूछ रहा हूँ, बता रहा हूँ ये ये क्या मेरा, ये क्या है, डायगोनल एलिमेंट्स है, राइट है। अब इसके नीचे वाले जितने भी एलिमेंट्स है वो क्या मेरा अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स बनाएगा। उसके नीचे वाला पूरा क्या एलिमेंट्स बनेगा, ये जो पूरा एलिमेंट्स है कौन सा, ये पूरा एलिमेंट्स है, ये क्या है मेरा अपर ट्रायंगुलर है, और ये जो पूरा एलिमेंट्स है ये क्या है, लोअर ट्रायंगुलर है। अब ध्यान दो, रिडक्शन मेथड में यही दो चीजें अपने को ध्यान में रखना। टू बाई टू के अंदर अपर ट्रायंगुलर कौन सा ये है, लोअर ट्रायंगुलर कौन सा ये है, राइट है। अभी इसके थ्री बाई थ्री के अंदर अपर ट्रायंगुलर कौन सा ये है, लोअर ट्रायंगुलर कौन सा, अपर ट्रायंगुलर यहाँ पे लिख देता हूं मैं, ये मेरा क्या हो जाएगा upper triangular, upper triangular, upper triangular, और लोअर ट्रायंगुलर कौन सा है ये हो जाएगा। ये एग्जांपल लिया मैंने साइड में, ये साइड में एग्जांपल लिया मैंने, लोअर ट्रायंगुलर यहाँ पे लिखूंगा मैं, लोअर ट्रायंगुलर। अब ये बताने की जरूरत क्यों है, क्योंकि रिडक्शन मेथड में इसी बेस पे चल रहा है। अब देखो इसके अंदर करना क्या, क्या रोल है इस अपर ट्रायंगुलर लोअर ट्रायंगुलर के अंदर। रिडक्शन मेथड में जब भी आप सॉल्व करोगे तो आपको अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स या लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स को जीरो बनाना है। क्या बनाना है, डायगोनल के एलिमेंट्स के नीचे वाले एलिमेंट्स को पूरा या फिर ऊपर वाले एलिमेंट्स को पूरा आपको जीरो बनाना है। That is most important point for remember. याद करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपका डायगोनल एलिमेंट्स को क्या बनाना है, जीरो, डायगोनल एलिमेंट्स के नीचे वाले एलिमेंट्स को क्या बनाना आपको जीरो बनाना है, या फिर ऊपर वाले एलिमेंट्स। अब इसके अंदर या तो माइनस वन को जीरो बनाओ या तो टू को। तो आप जरा याद कीजिए, इस मेथड से भी आप जाएंगे ना, अगर टू बाई टू रहा, अगर टू बाई टू रहा, सॉरी थ्री बाई थ्री रहा, तो इस मेथड से भी अगर आप जाते हो तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। देखो मैंने आपको बताया था रो ट्रांसफॉर्मेशन मेथड से ये रो फॉलो करने का, तो यही मेथड से आपको जाने का। तो इसको वन बनाने का पहले हमेशा, यहाँ पे ऑलरेडी वन बना हुआ है, तो अब इसको आपको जीरो बनाना है। तो इसको आप जब जीरो बनाओगे ना तो ध्यान में रखना आपको कि ये इसके अंदर नो चेंजेस, इसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं आएगा, सिर्फ चेंजेस इसमें होगा और इसमें होगा। तो अब देखिए अगला स्टेप आपको फॉरवर्ड कर रहा हूँ यहाँ पे मैं। अगले स्टेप कैसा रहेगा, आर टू मेरे को चेंज करना है, क्या बनाना है, जीरो बनाना है ना, तो आर टू, आर टू क्या हो गया, माइनस है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस, आर किसके साथ होगा, आर वन के साथ। तो यहाँ पे देखो नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, वन टू, क्योंकि मेरा चेंज क्या हो रहा है, आर टू चेंज हो रहा है, ये तो जीरो हो गया। अब यहाँ पे देखो आर टू कितना है, माइनस थ्री, और आर वन कितना है, प्लस टू, तो कितना हो गया माइनस थ्री प्लस टू क्या हो जाएगा माइनस वन, और ये X Y same no changes equal to यहाँ पे क्या है सेवन सेम, क्योंकि आर वन तो चेंज नहीं है। अभी नाइन और सेवन कितना हो जाएगा, देखो सेवन और सेवन कितना हो गया फोर्टीन, फोर्टीन और थ्री कितना हो गया, फोर्टीन और थ्री कितना हो गया सेवनटीन, राइट है। अब यहाँ पे देखिए कितना हो गया, यहाँ पे जब हम लोग ने किया सेवन सेवन कितना हो गया फोर्टीन और फोर्टीन टू कितना हो गया सिक्सटीन। अब ध्यान से देखिए जब मैं इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई करूंगा तो पहला इसका इसके साथ होगा एक्स और इसका इसके साथ हुआ plus two Y equal to कितना हुआ सेवन। ये मेरा मेन इक्वेशन हो गया अब यहाँ पे इक्वेशन नंबर थ्री। और देखिए एक्स का जब इसके साथ होगा, क्योंकि मल्टीप्लाई होता कैसे जरा देखो, ये वाले एलिमेंट्स का ये वाले एलिमेंट्स के साथ, फिर ये वाले एलिमेंट्स का, क्योंकि पहला रो पहला कॉलम और पहले रो का पहला एलिमेंट कॉलम का पहला एलिमेंट्स आपका इसका मल्टीप्लाई होता है, उसके बाद बीच में बाय डिफॉल्ट प्लस आता है, उसके बाद फर्स्ट रो का second element and first column का सेकंड एलिमेंट इसका मल्टीप्लाई होता है, और इक्वल टू जो भी राइट साइड में वो इक्वल टू सेम लिखा जाता है, ठीक है।
सेम चीज है, जब इसका इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो x इंटू जीरो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा यहाँ पे। उसके बाद क्या आएगा, जीरो हुआ, उसके बाद यहाँ पे माइनस वाई इक्वल टू कितना आ गया, सिक्सटीन। तो यहाँ पे इनडायरेक्टली बोलूंगा y इक्वल टू कितना आ गया, माइनस सिक्सटीन आ गया। अब y की वैल्यू मिल गई आपको, तो इस इक्वेशन के अंदर पुटअप कर देने का, तो y equal to minus sixteen putting in equation, putting in equation three, three में पुटअप करो या फिर फोर में पुटअप करो या फिर वन में पुटअप, फोर तो है नहीं, वन में पुटअप करो या टू में, किसी में भी आप पुटअप करेंगे आपको डायरेक्ट एक्स की वैल्यू मिल जाएगी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, x plus two into minus sixteen equal to कितना, सेवन। तो x माइनस सिक्सटीन टू जा कितना हो गया, thirty two equal to seven, x equal to seven, और यहाँ पे कितना माइनस थर्टी टू, यहाँ पे इधर आएगा तो प्लस थर्टी टू, यहाँ पे कितना हो गया, x इक्वल टू कितना आ गया मेरा, थर्टी नाइन। ठीक है, अब लास्ट वाले जो हमारे क्वेश्चन था वहां पे भी देखो x इक्वल टू कुछ ऐसी वैल्यू थी, x इक्वल टू कितना आ गया, थर्टी नाइन आ गया, x इक्वल टू कितना आ गया, थर्टी नाइन, और y इक्वल टू कितना है हमारा आंसर, माइनस सिक्सटीन। तो देखते हैं लास्ट वाले क्वेश्चन के अंदर क्या था आंसर, x इक्वल टू क्या था, थर्टी नाइन, x इक्वल टू कितना था, थर्टी नाइन, और y इक्वल टू कितना था, माइनस सिक्सटीन। इसके अंदर भी कितना आया, x equal to thirty nine, y equal to minus sixteen. तो इस तरह से आपका आंसर रिडक्शन मेथड में भी निकालना है। यही थ्री बाई थ्री होते तो क्या करता मैं, इस वाले एलिमेंट्स को, जो ये तीनों एलिमेंट्स है, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स को या जीरो बनाता या फिर लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स को जीरो बनाता। लेकिन मैं बोलूंगा कि भाई जब भी आप अपर ट्रायंगुलर या लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स को जीरो बना रहे हो तो इस वाले केस से जाने का, तो इस वाले केस में आप जब जाएंगे तो यहाँ पे अच्छा ये लोअर ट्रायंगुलर है, अच्छा बाय मिस्टेक मैंने क्या लिखा मालूम है, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स इसको लिखा, जबकि ये क्या होना चाहिए था, लोअर होना चाहिए, सॉरी हाँ, ये क्या होना चाहिए, लोअर ट्रायंगुलर होना चाहिए, ये क्या होना चाहिए, अपर, क्योंकि ऊपर वाली चीज को हम नीचा बोलते हैं और नीचे वाली चीज को ऊपर बोलते हैं। इसका हमारा अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स इसका नाम रहेगा, ये लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स रहेगा। थोड़ा सा मिस्टेक हुआ। हाँ। तो अभी करना क्या रहता है, देखो जब भी आप रिडक्शन मेथड को आप सॉल्व करोगे तो कोशिश कीजिए अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स को जीरो बनाइए। क्यों? क्योंकि आप इस मेथड को अगर फॉलो करोगे तो पहले इसको जीरो बनाओगे, फिर इसी वजह से इसको जीरो बनाओगे, फिर बाय डिफॉल्ट ये वन रहता है, राइट, फिर इसकी वजह से ही इसको जीरो बनाओगे, तो ये आसानी से पहुंचेगा। लेकिन यहाँ पे जाओगे तो इस सबको जीरो बनाते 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 वहां पहुंचेंगे तो बहुत लंबा टाइम लगेगा, और शॉर्टकट मेथड तो है लेकिन आपका दिमाग बहुत खराब होने वाला है उसमें, ठीक है। तो इस तरह से हमारा रिडक्शन मेथड भी यहाँ पे पूरी तरह से कंप्लीट हुआ। तो अब हम लोग ने देखे क्या यहाँ पे देखो कि भाई टाइप्स ऑफ क्या देखे हम लोग ने कि भाई टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स क्या होता है, क्या क्या चीज़ हम लोग ने देखी कि टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स क्या होता है, तो ये इंपॉर्टेंट आपका टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स क्या होता है, ये चीज़ें हम लोग ने पढ़े। और भाई ये चीज़ें देखिए कि ए इनवर्स जो है उसको कितने मेथड से निकाल सकते हैं, एक एडजॉइंट मेथड से निकाल सकते हैं, राइट। और दूसरा मेथड कौन सा मेरा, यहाँ पे रो ट्रांसफॉर्मेशन मेथड हो या फिर जिसको मैं कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन मेथड दूसरा भी बोलूंगा तो चलेगा, क्योंकि वहां पे क्या चलता है, कॉलम चलता है, सी चलता है। रो में क्या चलता है, आर, और कॉलम में क्या चलता है, कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन मेथड में क्या चलता है, कैपिटल सी चलता है। लेकिन कॉलम उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, रो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर जगह काम आता है ये।
अब यहाँ पे इसी चीज को मैंने ये भी देखा कि भाई मैट्रिक्स के अंदर मल्टीप्लीकेशन कैसा करना है, एडिशन कैसा करना है, सब्ट्रैक्शन कैसा करना है, ये चीज हम लोगों ने देखी। उसके बाद सीबीएसई बोर्ड के अंदर इन्वर्जन मेथड को क्या नाम से बुलाया जाता है, रिडक्शन मेथड में फिलहाल सीबीएसई में नहीं है, रिडक्शन मेथड में आपको कैसे सॉल्व करने का है, इन्वर्जन मेथड में कैसे सॉल्व करना है। तो ये हमारा लेक्चर का पूरा निचोड़ था One Shot Lecture में। और इसके अंदर हो सकता है कुछ मेरे से छूट गया हो, तो अगर जो भी मेरे से लेफ्ट हुआ होगा तो उसको मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट लेक्चर जो हम लोग One Shot का लेने वाले हैं वो मैं लूंगा डिफरेंशिएशन के ऊपर। किसके ऊपर लूंगा? डिफरेंशिएशन के ऊपर। और ये भी लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपके स्कोर पॉइंट से सबसे ज्यादा रिलेटेड, क्योंकि इसमें आप स्कोर कर सकते हो अगर आपको समझ में आया तो, ठीक है। तो जो स्टूडेंट अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ये जो Mathema Academy जो चैनल है ये आपके लिए पूरा बेनिफिट लेने का काम करेगा, पूरा आपको देगा जितना भी आपको मैथ्स की रिक्वायरमेंट है, ये चैनल आपको पूरा पूरा प्रोवाइड करने की कोशिश करेगा, ठीक है। Thank you.